नारायण नारायण, आज हम पढ़ रहे हैं श्रीमद्भागवत प्रवचन। स्वामी तेजोमयानंदा जी, दशम स्कंध, पूर्वार्ध। संपूर्ण भागवत महापुराण में दशम स्कंद सबसे बड़ा है, इसमें नब्बे अध्याय हैं। दूसरे स्कंदों में ज़्यादा से ज़्यादा तैंतीस अध्याय हैं। इस स्कंद में दो भाग हैं, पूर्वार्ध और उत्तरार्ध। यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण के चरित्र पूरी तरह से गाया गया है। दशम स्कंद के विषय में मतभेद है कि यहाँ निरोध बताया गया है या आश्रय। वैसे तो क्रम बताया गया है, निरोधो मुक्ति आश्रय। तद अनुरूप यह निरोध स्कंद है। निरोध का अर्थ होता है प्रलय संहार। यहाँ भगवान ने इतने असुरों का संहार किया कि उसे देखकर लगता है कि यह निरोध लीला भी है, इसीलिए इस स्कंद को निरोध स्कंद भी कहते हैं। लेकिन श्रीधर स्वामी जी इसको आश्रय स्कंद मानते हैं, क्योंकि भगवान ही आश्रय हैं और कृष्णस्तु भगवान स्वयं, श्री कृष्ण स्वयं भगवान ही हैं और वे ही यहाँ पर प्रकट हुए हैं। अतः श्री कृष्ण संपूर्ण जगत के आश्रय एवं दृष्टा हैं, इसीलिए यह भी कह सकते हैं कि यहाँ आश्रय तत्व बताया गया है। श्रीधर स्वामी जी के अनुसार दशम स्कंध में आश्रय, एकादश स्कंद में मुक्ति और बारहवें स्कंद में निरोध बताया गया है। निरोध का अर्थ यदि प्रलय माने तो प्रलय का विस्तृत वर्णन बारहवें स्कंद में ही किया गया है। जो भी हो, हम पहले ही देख चुके हैं कि ये जितने विषय हैं वे वास्तव में तो एक ही हैं। अतः निरोध कहें या आश्रय, बात एक ही है, वह है तो भगवान की ही लीला, अवतार की प्रस्तावना। अब पहले भगवान के अवतार के विषय में विचार करके तत्पश्चात ही श्री कृष्णावतार को देखेंगे, क्योंकि अब तक के विवेचनों में अवतार के बारे में ज़्यादा विचार नहीं किया गया है। दशम स्कंध में निरंतर भगवान श्री कृष्ण की ही कथा चलने वाली है, इसीलिए समझने में सरलता रहेगी। पूर्व के स्कंधों में अलग अलग अवतारों की कथाएं हैं। एक बड़ा शांत अवतार है तो दूसरा बड़ा उग्र अवतार है। अतः उन पर विचार करते समय एक ही प्रकार का भाव बनाए रखना बड़ा कठिन होता है, परंतु आगे बड़ा सुगम है, क्योंकि एक ही कथा चलने वाली है। यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत, अभ्युत्थानम अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। परित्राणाय साधूनां विनाशायश्च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति, भगवान कहते हैं जब जब इस संसार में धर्म की हानि होती है और अधर्म का उत्कर्ष होता है, तब मैं अवतार लेता हूँ। ध्यान देने की बात है कि भगवान ने ऐसा नहीं कहा कि धर्म का जब पूर्ण नाश हो जाता है और केवल अधर्म ही अधर्म रहता है तब मैं अवतार लेता हूँ। कहते हैं जब धर्म की अवनति होती है और अधर्म बढ़ता जाता है तब मैं आता हूँ। धर्म के विषय में सामान्य धर्म, विशेष धर्म, सदधर्म आदि पर पर्याप्त विवेचन हो चुका है, जो मनुष्य की लौकिक उन्नति का आध्यात्मिक उन्नति का और समाज की धारणा का साधन है, उसे धर्म कहते हैं। अब देखो, धर्म ही धर्म बना रहे तो भगवान को आने की आवश्यकता नहीं है। सब लोग धर्म का पालन कर रहे हों तो भगवान क्यों आए? अच्छा सब लोग अधर्म ही अधर्म कर रहे हों, तब भी भगवान को आने की क्या ज़रूरत है? सब लोग आपस में मार काट करके एक दूसरे को ख़त्म कर डालेंगे। लेकिन यदि धर्म खत्म नहीं हुआ हो और अधर्म बढ़ रहा हो, तब भगवान आते हैं। इस बात को विशेष रूप से समझने की आवश्यकता है। एक बार एक स्वामी जी कथा कर रहे थे। अब कुछ लोग कथा के बीच में सो जाते हैं। तो जब कथा में उन्होंने बोला, धर्म का जब पात होता है, इस वाक्य को उस आदमी ने नहीं सुना। केवल यह सुना कि जब अधर्म बढ़ता है तो भगवान आते हैं। वह स्वामी जी के पास गया और बोला कि फिर तो हमें अधर्म करना चाहिए। क्यों? बोले, तब भगवान का अवतार होगा। स्वामी जी ने कहा, तुम्हारे जैसे के लिए हम ही काफ़ी हैं। तुम जो अधर्म करने वाले हो, उसके लिए भगवान को आने की कोई आवश्यकता नहीं है। तुम्हारे लिए एक पुलिस का डंडा भी काफ़ी है और हम लोग ही काफ़ी हैं। दूसरी बात, कोई कोई आकर कहते हैं, अब तो बड़ा खराब समय आ गया है, भगवान को प्रकट होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अधर्म बहुत बढ़ रहा है और धर्म घट रहा है, इसीलिए उनको आना चाहिए। यह बात तो ठीक है, लेकिन भगवान के माता पिता कौन बनेंगे? यह एक बड़ा भारी प्रश्न है, क्योंकि भगवान के प्राकट्य के लिए कोई माध्यम भी तो चाहिए। भगवान आए भी तो किसकी रक्षा के लिए? कोई धर्म पालन करने वाला भी तो होना चाहिए ना, तब तो भगवान आएँगे। यदि हम चाहते हैं कि भगवान का आविर्भाव हो और अधर्म का नाश हो तो हमें धर्म का पालन करना चाहिए। दूसरी बात यह है कि वास्तव में अभी अधर्म ज़्यादा नहीं बढ़ा है। वह कैसे? अरे हम आराम से बैठकर भागवत ज्ञान यज्ञ कर रहे हैं, इसी से सिद्ध होता है कि अधर्म इतना नहीं बढ़ा है। रावण के समय में यदि कोई यज्ञ करता था तो वह उसे ध्वस्त कर डालता था, कुछ करने ही नहीं देता था। हिरण्यकशिपु ने कहा था कि कोई यज्ञ नहीं करेगा, सब ध्वस्त कर दिया जाएगा। अभी हमें इस प्रकार से कोई मना करता है क्या? यदि कोई मना करता है तो वह अपना मन ही है, वही कहता है मत करो, वही हिरण्यकशिपु है, वही रावण है। इसीलिए समझ लेना कि अभी अधर्म उतना नहीं बढ़ा है, हमारे अपने अंतःकरण में ही अधर्म बढ़ रहा है और धर्म घट रहा है। अतः वहाँ अवतार की बहुत आवश्यकता है। भगवान का एक अवतार तो समष्टि में होता है, श्री राम अवतार, श्री कृष्ण अवतार समष्टि में हुए, लेकिन ऐसा न सोचना कि उस अवतार के लिए हमें त्रेता युग या द्वापर युग की प्रतीक्षा करनी पड़ेगी, ऐसा नहीं है। यदि हम चाहें तो अपने हृदय में उनका अवतार इसी समय हो सकता है, बस अपने हृदय को उस योग्य बनाने की आवश्यकता है। व्यष्टि के स्तर पर अवतार ग्रहण करने के लिए भगवान की ओर से देर नहीं है। अब देखो भगवान अवतार लेकर करते क्या हैं। परित्राणाय साधूनां विनाशायश्च दुष्कृताम।
साधु लोगों की रक्षा करते हैं और अधर्मियों का नाश करते हैं। यहाँ जो साधु शब्द का प्रयोग किया गया है, उसका अर्थ क्या है? साधु किसे कहते हैं? बस कपड़े रंग लिए और भिक्षा मांगने लगे, ओम भवती भिक्षाम देही तो हो गए साधु बाबा। ऐसा नहीं है। साधु की अपनी परिभाषा है। प्राण संकट उपस्थित होने पर भी जो अपने धर्म मार्ग से विचलित नहीं होते, उन्हें साधु कहते हैं। ऐसे साधु की रक्षा के लिए भगवान आते हैं, क्योंकि ऐसे साधु की रक्षा होती है तो धर्म की रक्षा अपने आप हो जाती है। अधर्मियों का नाश अनेक प्रकार से होता है, या तो कोई उनका हृदय परिवर्तन कर दे, या फिर दुष्ट आदमी अपनी दुष्टता छोड़ दे तो उसका नाश तो हो ही गया, क्योंकि तब वह साधु हो गया। साधुरेव समन्तव्यः सम्यक व्यवस्थितो ही सः। इसके विपरीत यदि वह साधुता नहीं अपनाता है और किसी भी प्रकार से दुष्टता छोड़ने को तैयार नहीं है, तब तो उसका मरण निश्चित है, उसको मारना ही पड़ता है। भगवान जब आते हैं, जब अलग अलग रूपों में आते हैं अलग अलग समय पर आते हैं, उनका प्राकट्य भी अलग अलग प्रकार से होता है। जैसे साधु संत भगवान के नित्य अवतार हैं, वे क्या करते हैं? ये धर्म का प्रचार करते हैं, लोगों के हृदय परिवर्तन का कार्य करते हैं, लेकिन ये किसी को मारते नहीं। भगवान के अनेक अंशावतार भी होते हैं। भगवान अपना अंश प्रकट करते हैं किसी एक विशेष कार्य को करने के लिए, जैसे मत्स्यावतार। वह किस लिए था? वह केवल प्रलय काल में सारे बीजों की, जीवों की तथा ज्ञान की रक्षा के लिए हुआ था। उसका प्रयोजन बस इतना ही था। और जो कच्छप अवतार हुआ, वह सिर्फ़ पर, सिर्फ़ पर्वत को उठाकर रखने के लिए तथा समुद्र का मंथन हो सके इसलिए हुआ। वराह अवतार सिर्फ़ पृथ्वी का उद्धार करने के लिए हुआ। तो अंशावतार एक कर्म विशेष के लिए होते हैं। विशिष्ट कर्म किया तो बस उनका प्रयोजन समाप्त हो गया। नरसिंह भगवान प्रकट हुए, उन्होंने हिरण्यकशिपु को मार डाला और प्रहलाद को सिंहासन पर बिठा दिया, बस। और अधिक लीला नहीं की। कोई स्फूर्ति अवतार होता है, कोई आवेश अवतार होता है और कोई अंशावतार होता है, तो कोई गुणावतार होता है, जैसे श्री राम अवतार। वह केवल रावण को मारने के लिए नहीं हुआ था, वह सबको सिखाने के लिए भी हुआ था। अब भगवान श्री कृष्ण का अवतार किस लिए हुआ, यह भी जरा सोचने की बात है। श्री कृष्ण अवतार का एक सामान्य कारण यह है कि जब धर्म की हानि हुई और अधर्म का उत्कर्ष हुआ, तब धर्म संस्थापना के लिए, साधुओं की रक्षा के लिए भगवान आए। यह तो एक बात हुई, लेकिन कृष्णावतार में ईश्वर धर्म प्रकट किया गया है। अब हम उसी पर विचार करेंगे। रामावतार के समय कुछ ऐसी बातें थी जिन्हें भगवान उस समय पूर्ण नहीं कर सकते थे, परंतु भगवान का स्वभाव कुछ ऐसा है कि ये यथा माम प्रपद्यन्ते तांस तथैव भजाम्यहम्। गीता जी में भगवान कहते हैं, जो जिस भाव से, इच्छा से मेरी उपासना, ध्यान, भक्ति करता है, उसके उस भाव इच्छा को पूरा करना मेरा कर्तव्य है, धर्म है, स्वभाव है।
रामावतार में भगवान श्री रामचंद्र जी वन में गए। अनेक ऋषि मुनि भगवान के सौंदर्य को देखकर मोहित हुए और सोचने लगे कि हम काम वासना को जीतने का बहुत प्रयत्न करते हैं, लेकिन यह छूटती नहीं है तो क्यों ना हम उस काम को भगवान में लगा दें। बोले, हम स्त्री बन जाएँ और भगवान राम हमें पति के रूप में प्राप्त हो जाएँ, प्रिय के रूप में प्राप्त हो जाएँ। उनकी ऐसी इच्छा थी, परंतु भगवान उस समय मनुष्य लीला कर रहे थे, इसीलिए उनकी ऐसी इच्छाओं को पूर्ण नहीं कर सकते थे। भगवान ने उनसे कहा, अगले जन्म में, और वहाँ से चले गए। कहाँ गए? रामचंद्र जी विदेह राज की नगरी में गए। जनकपुरी की नारियों ने भगवान के सौंदर्य को देखा तो उनके मन में भी भगवान के लिए कामना उत्पन्न हो गई। भगवान ने कहा, अगले जन्म में यही सब गोपियाँ बनकर आईं और भगवान की पत्नियाँ बनी। वे कौशल देश में गए तो वहाँ भी स्त्रियाँ भी मोहित हो गई। देखो, राम जी के ऊपर सबके सब मोहित होते थे। इतना ही नहीं, भगवान श्री रामचंद्र जी सीता परित्याग के बाद सीता जी की सोने की मूर्ति बनवाते थे। सीता जी की बहुत सारी मूर्तियाँ हो गई थी। एक दिन भगवान श्री रामचंद्र जी ने देखा कि सारी मूर्तियाँ कह रही हैं, हम क्या मूर्ति रूप में ही रहेंगी, हमें आपका सहयोग सहवास कभी नहीं मिलेगा। भगवान ने कहा, अगले जन्म में अलग अलग प्रकार से वे ही सब कृष्णावतार में आई, इसीलिए वहाँ भगवान के इतने सारे विवाह दृष्टिगोचर होते हैं। और इसी कारण उन्होंने अपने पूरे ऐश्वर्य को प्रकट किया। कृष्णावतार में वे ईश्वर रूप में होते हैं। अतः कृष्णावतार में भगवान न जाने कितने लोगों की कितनी प्रकार की इच्छाओं को पूर्ण करते हैं, जिन्हें वे राम अवतार में नहीं कर सकते थे, क्योंकि तब उनके भिन्न भिन्न प्रकार के व्रत थे। कृष्णावतार पूर्णावतार है, रामावतार भी पूर्णावतार है, यह हम देख चुके हैं। श्री रामचंद्र जी सूर्यवंश में प्रकट हुए। बारह कलाएँ होने के कारण सूर्य को द्वादश आत्मा कहते हैं। अतः भगवान बारह कलाओं से प्रकट हुए और चंद्र की सोलह कलाएँ हैं, इसीलिए कृष्णावतार में भगवान की सोलह कलाएँ होती हैं। तो दोनों ही अपने अपने अंश में पूर्ण अवतार ही हैं। जब मानव के रूप में श्री राम रूप में आए, तब उन्होंने मानवोचित चरित्र लीला ही की। परंतु भगवान श्री कृष्ण के जीवन में आप अनेक प्रकार की विचित्रताएँ देखेंगे। वे सब श्री रामचंद्र जी के जीवन में कहीं भी देखने में नहीं आती। विशेष करके गोपियों के साथ उनका रास, सहस्रों स्त्रियों के साथ विवाह, ये सब ऐसी बातें हैं जो हमको जल्दी समझ में नहीं आती, लेकिन हम देख चुके हैं कि इन सब प्रसंगों के कारण भी पूर्व पूर्व के हैं। ईश्वर का स्वभाव है जीव की इच्छा को पूर्ण करना, और जीव का परम पुरुषार्थ क्या है? आखिर परमात्मा को पाना ही परम पुरुषार्थ है। इसलिए उन सबको परमात्मा की प्राप्ति होती है। यह हुआ अवतारों का प्रयोजन। अब संक्षेप में अवतारों का आध्यात्मिक भाव देखेंगे। देखो, सच्चिदानंद परमात्मा हम सबके हृदय में विराजमान है, वे हम सबका रूप हैं, लेकिन वे हम सब का स्वरूप हैं, लेकिन फिर भी हमारा दुख दूर नहीं होता। हम आनंद आत्मा तो हैं और बड़ा उपनिषद का पाठ भी किया करते हैं कि आनंदाधैव खल्विमानि भूतानि जायन्ते, आनंदेन जातानि जीवन्ति, आनंदम प्रयत्नत्यभि संविशंतीति। अब देखो, आत्मा आनंद स्वरूप है, ब्रह्म स्वरूप है, लेकिन फिर भी हमको आनंद का अनुभव नहीं हो रहा है। बोले, यह आनंद अव्यक्त है, उसको व्यक्त होना पड़ेगा, अवतार लेना पड़ेगा। वह अवतार कैसा होगा? जब गुरु तत्वमसि महावाक्य का उपदेश करते हैं, अरे वह ब्रह्म तुम ही हो, ऐसा उपदेश करते हैं, तब उस वृत्ति में जो चैतन्य आरूढ़ होता है, वही भगवान का अवतार है। यह अध्यात्म अवतार जब प्रकट हो जाता है तो हमारी अविद्या ग्रंथि को और अविद्या के जितने उपद्रव हैं, उन सबको नष्ट कर डालता है। वैसे तो सर्वज्ञ सर्वशक्तिमान भगवान सम रहते हैं, किसी का पक्ष नहीं लेते, लेकिन जब कोई उनको एक विशेष रूप में प्रकट कराता है, जैसे श्री कृष्ण रूप में, तब वे अपने भक्तों का पक्षपात भी करने लगते हैं। अन्यथा विष्णु भगवान के रूप में तो वे शेष शैया पर शयन करते रहते हैं, न किसी से राग करते हैं, न किसी से द्वेष, न किसी में आसक्त होते हैं, न ही कुछ और करते हैं। अतः वहाँ से भगवान को यहाँ लाना पड़ता है। जीव ऐसे हैं कि दुखी होते रहते हैं, क्योंकि इनमें इच्छाएँ बहुत हैं, लेकिन उन्हें पूर्ण करने की शक्ति इनके पास नहीं है। भगवान में दुख भी नहीं है और इच्छा पूर्ण करने की शक्ति भी है, लेकिन उनमें कोई इच्छा नहीं है। देखो, एक में सामर्थ्य है लेकिन इच्छा नहीं, दूसरे में इच्छा है तो सामर्थ्य नहीं, फिर क्या करें? तो अपनी इच्छा भगवान में डाल दो या भगवान की सामर्थ्य प्राप्त कर लो, दोनों में से एक काम करना ही पड़ेगा। अब भगवान की सामर्थ्य तो क्या प्राप्त करेंगे? सबसे अच्छा यही है कि अपनी इच्छा भगवान में डाल दें। हमारे दुख से, भगवान मुझे दुख हो रहा है, थोड़ा आप भी दुखी हो जाइए। हमारे दुख से जब भगवान दुखी हो जाते हैं, तब हमारे उस दुख को दूर करने के लिए वे प्रकट हो जाते हैं, क्योंकि उनमें दुख दूर करने की शक्ति है। यही भगवान का प्राकट्य है। इतनी प्रस्तावना के बाद अब कृष्णावतार में प्रवेश करते हैं। अवतीर्य यदो वंशे भगवान भूत भावनः कृतवान यानि विश्वात्मा तानि नो वद विस्तरात्। राजा परीक्षित शुकदेव जी से कहते हैं, आपने सभी राजाओं के वंशों का वर्णन किया, सभी कथाओं को आपने संक्षेप में सुनाया, सो तो ठीक है, परंतु यदुवंश में भगवान भूत भावन विश्वात्मा प्रकट हुए थे, उनकी कथा आप विस्तार से सुनाइए। ऐसा क्यों? क्योंकि ये वे ही भगवान कृष्ण हैं जिन्होंने गर्भ में इनकी रक्षा की थी। भगवान श्री कृष्ण का अनुग्रह सदा ही इनके वंश पर रहा है। इनके यहाँ भगवान ने सेवा का कार्य भी किया था। कहते हैं, क उत्तम श्लोक गुणानुवादात पुमान विरज्येत बिना पशनुघ्नात्।
पशु हत्यारे के अतिरिक्त ऐसा कौन व्यक्ति होगा जिसे भागवत कथा में रस न आए और उसे सुनना न चाहे। प्रयच्छतो मृत्यु मृत्युमुतामृतम च माया मनुष्यस्य वदस्व विद्वन। माया से जो मनुष्य रूप में यहाँ आए, उन भगवान का चरित्र आप विस्तार से सुनाइए। मैं सुनने के लिए आतुर हूँ। नैशाति दुस्सहा क्षुन्मा त्यक्तोदमपि बाधते पिबन्तं त्वन्मुखाम्भोज च्युत हरि कथामृतम। आपके मुख से निकले इस भागवत कथामृत का पान कर मुझे भूख और प्यास बिल्कुल नहीं सताती है। मैं थकने वाला भी नहीं हूँ। आप विस्तार से सुनाइए। ऐसी बात जब परीक्षित के मुख से सुनी तो भगवान शुकदेव जी कहते हैं, अरे राजर्षि, सम्यक व्यवस्थिता बुद्धि तव, तुम्हारी बुद्धि बड़ी अच्छी है, क्योंकि भगवान की कथा में तुझे ऐसी नैष्टिक रति हो गई है। वहाँ उन्होंने एक बड़ी अच्छी बात कही कि वासुदेव कथा प्रश्न, भगवत कथा संबंधी जो प्रश्न है वह सभी पुरुषों को, स्त्रियों को वक्तारम पृच्छक, वक्ता को, प्रश्न पूछने वाले को, श्रोताओं को, सबको उसी प्रकार पवित्र करता है। तद पाद सलिलम यथा, जिस प्रकार भगवान के चरणों से निकली हुई गंगा जी सबको पवित्र करती हैं। भगवत कथा की महिमा तो उससे भी ज़्यादा है, क्योंकि वह भगवत धर्म की कथा है। वह कोई सामान्य धर्म नहीं है जो हमारे स्वभाव में यत्किंचित परिवर्तन लाए या पापों को केवल क्षीण करे। वह तो पापों को पूर्णतः नष्ट करके भगवान में नष्ट की रति उत्पन्न करने वाली है। अब भगवान शुकदेव जी सीधे कथा में प्रवेश करते हैं। आपने भगवान श्री कृष्ण जी की कथाएँ, लीलाएँ बहुत पढ़ी और सुनी होंगी, जिन्हें वक्ता लोग भागवत सप्ताह आदि में बताते हैं। आपको मैं पहले ही बता दूँ कि यहाँ हम प्रायः उन्हीं प्रसंगों को देखेंगे जो भागवत में बताए गए हैं। कथाओं में कथाकार अन्य पुराणों और ग्रंथों में से अनेक कहानियाँ बताते हैं जो हमको भागवत में देखने को नहीं मिलती। अनेक प्रकार की भावना भरी, रस भरी कथाएँ गर्ग संहिता में, ब्रह्म दैववर्त पुराण में, ब्रह्मांड पुराण में और पद्म पुराण में हैं। अन्य पुराणों में भी अनेक कथाएँ हैं, लेकिन हम सिर्फ भागवत कथा से ही संबंध रखेंगे। भगवान द्वारा पृथ्वी के कष्ट का आश, निवारण, कष्ट निवारण का आश्वासन। शुकदेव जी कहते हैं, पृथ्वी पर जब असुरों का भार बहुत बढ़ गया, कंस तथा उसके अनेक साथियों का पृथ्वी पर अत्याचार बढ़ गया, तब पृथ्वी बड़ी व्याकुल हो गई। पृथ्वी कहती है कि मेरे ऊपर पर्वत, जंगल, समुद्र आदि सब हैं, इनका मुझे भार नहीं लगता, लेकिन जो पाप कर्म करने वाले हैं उनका मुझे बहुत भार लगता है। गाय का रूप धारण करके वह ब्रह्मा जी की शरण में जाती हैं। पृथ्वी माने पृथ्वी की जो अधिष्ठात्री देवी पृथ्वी देवी हैं, वे गाय के रूप में ब्रह्मा जी के पास जाती हैं।
ब्रह्मा जी सारे देवताओं और शिव जी को लेकर क्षीर सागर में निवास करने वाले जगन्नाथ भगवान नारायण के पास जाते हैं। उनसे प्रार्थना करते हैं और पुरुष सूक्त के द्वारा उनको प्रसन्न करते हैं। समाधि में भगवान उनको जो बताते हैं, उसी को ब्रह्मा जी सारे देवताओं से कहते हैं। गाम पौरुषीम में शृणुतामराः पुनः विधीयतामाशु तथैव मा चिरम। ब्रह्मा जी कहते हैं कि भगवान ने कहा, पुरैव पुंसावधृतो धराज्वरो। पृथ्वी का संताप मुझसे पहले से ही मालूम है। शीघ्र ही मैं उनके दुख को दूर करने के लिए प्रकट होने वाला हूँ। तो भगवान यदुवंश में प्रकट होने वाले हैं और वे सारे असुरों का संहार करेंगे। इसीलिए ब्रह्मा जी देवताओं से कहते हैं, तुम सब भी अपने अपने अंशों से यदुवंश में जन्म लेकर भगवान की लीला में सहयोग देना। फिर कहते हैं, वसुदेव गृहे साक्षात भगवान पुरुष परः। वसुदेव जी के घर में साक्षात परम पुरुष प्रकट होने वाले हैं। उनके प्रिय कार्य के लिए देवताओं की स्त्रियाँ भी अपने अपने अंशों से पृथ्वी लोक पर प्रकट हों। इसीलिए बहुत सारे देवी देवता अनेक स्थानों पर प्रकट हुए। कोई मथुरा में प्रकट हुए तो कोई गोकुल वृंदावन में। हम देख चुके हैं कि भगवान रामचंद्र जी को देखकर कितने ही ऋषि मुनि भी मुक्त हो गए थे। वे भी गोपियों के रूप में प्रकट हुए। जनकपुरी की स्त्रियाँ भी गोपियाँ बनकर प्रकट हुई। जितनी श्रुतियाँ वेद मंत्र हैं, वे सब भी गोपिका बनकर आ गई। न जाने कितने सारे लोग आ गए। भगवान ने यह भी कहा कि शेष भगवान भी मेरे भाई बनकर आने वाले हैं। शेष भगवान ने भगवान विष्णु जी से कहा कि राम अवतार में आप बड़े भाई बने, मैं छोटा बना तो मुझे बहुत सेवा करनी पड़ी, बहुत दौड़ धूप करनी पड़ी। मैं जो करना चाहता था वह कभी नहीं कर पाया। आप मुझे डांट कर चुप करा देते थे। इस बार मैं छोटा भाई नहीं बनूँगा। भगवान ने कहा अच्छा इस बार तुम बड़े भाई बन जाओ। देखो, सबकी इच्छा पूरी करते हैं। कहते हैं, ये यथा माम प्रपद्यन्ते तांस तथैव भजाम्यहम्। तुम बड़े भाई बन जाना, तुम मुझे डांट सकोगे। इसीलिए आप देखेंगे बहुत बार बलराम जी श्री कृष्ण जी को बड़े भाई का ताव दिखाते रहते थे। लेकिन फिर भी जब कुछ करने का समय आता था, तब श्री कृष्ण जी की ही बात मानते थे। बात ऐसी है कि चाहे भगवान छोटे बने या बड़े, वे ही बड़े रहते हैं। फिर भगवान ने कहा कि मेरी माया भी प्रकट होने वाली है, रुक्मणी बनकर। लक्ष्मी जी ने कहा कि जब मैं सीता बनकर आई थी, तब मुझे बड़ी तकलीफ़ हुई थी। अब की बार मैं महल से बाहर ही नहीं निकलूँगी। भगवान ने कहा अच्छा इस बार तुम महल में ही रहना। बोले, बाहर जाते हैं तो गड़बड़ हो जाती है। इसीलिए यहाँ रुक्मणी जी की बहुत ज़्यादा भूमिका दिखाई नहीं देती। रामायण में तो सीता जी प्रमुख पात्र हैं, वैसा यहाँ नहीं है। वहाँ लक्ष्मण जी का जैसा स्वभाव दिखाई देता है, वैसा यहाँ बलराम जी का नहीं है।
श्री राम अवतार में तो भगवान शांत थे, लेकिन कृष्णावतार में वे ज़्यादा ही चंचल हो गए। मानो हर चीज़ का बदला ले रहे हों। वहाँ भूख लगने पर भी मक्खन नहीं मांगते थे, हालाँकि उनको उस समय भी मक्खन अच्छा लगता था। यहाँ घुस घुस कर चुरा चुरा कर खाने लगे। रामचंद्र जी के रूप में भी भगवान गायों की बड़ी सेवा करना चाहते थे, परंतु राजा होने के कारण उन्हें सेवा करने का मौका ही नहीं मिला। गायों की पूजा करने का अवसर तो मिला, लेकिन सेवा करने का अवसर नहीं मिला। कृष्णावतार में देखो कितनी सेवा की गायें बछड़ों की। वे सारी गायें ऐसी थी कि भगवान को देखकर उनके स्तनों से दूध का ऐसा फव्वारा निकलता था कि वे सीधे भगवान के मुख में जाता था। भगवान सीधे उनके स्तन से ही दूध पीते थे। जो राम अवतार में नहीं कर सके, वह सब श्री कृष्ण अवतार में कर लिया। ऐसे हैं श्री कृष्ण भगवान। सुखदेव जी कहते हैं कि ब्रह्मा जी की बात सुनने के बाद सब अपने अपने स्थान पर चले गए। तत्पश्चात भगवान की लीला में भाग लेने के लिए सब लोग अवतार लेते हैं। अन्यत्र वर्णन आता है कि पूरा गोलोक भी इस धराधाम पर आ जाता है। वृंदावन, कदम वृक्ष, यमुना जी और जाने क्या क्या सारी चीज़ें यहाँ आ जाती हैं। राधा जी और उनकी सारी सखियाँ भी व्रज में आ जाती हैं। वसुदेव देवकी का विवाह। शूरसेन ने मथुरा को बसाया था, वे ही मथुरा के पहले राजा थे। अब मथुरा में राजा उग्रसेन हैं और उनका पुत्र है कंस। वसुदेव जी शूरवंश के हैं, उनका विवाह हो रहा है देवक की कन्या देवकी के साथ। देवकी कंस की चचेरी बहन है। विवाह के पश्चात विदाई के समय देवकी और वसुदेव रथ में बैठे हैं। तब देवकी को प्रसन्न करने के लिए, प्रेम दर्शाने के लिए कंस स्वयं रथ हाँकने लगा। लेकिन देखो, आनंद उत्सव चल रहा है और अकस्मात वहाँ आकाशवाणी हुई, अरे मूढ़, तू जिनका रथ हाँक रहा है उनका आठवां गर्भ तेरा काल होगा। इतना सुनते ही कंस तलवार निकालकर अपनी उस बहन देवकी को मारने के लिए तत्पर हो गया। दामिनी दमक रह न घन माही, खलकई प्रीति जथा थिर नाही। जैसे आकाश में बिजली चमक कर चली जाती है, स्थिर नहीं होती, वैसे ही दुष्ट व्यक्ति की प्रीति भी स्थिर नहीं रहती है। देखो, यदि कंस का प्रेम सच्चा होता तो आकाशवाणी सुनते ही क्या वह एक क्षण के लिए विचार किए बिना ही देवकी को मारने के लिए तैयार हो जाता? माने उसके प्रेम में कितनी सच्चाई है, यह बात प्रकट हो गई। उसका प्रेम बहुत चंचल था, इसीलिए क्षण भर में वह मारने के लिए खड़ा हो गया। वसुदेव जी का कंस को वचन देना। वसुदेव जी बहुत गंभीर स्वभाव के हैं। सत्वगुण प्रधान अंतःकरण, सात्विक बुद्धि और शुद्ध मन, ये ही देवकी और वसुदेव हैं। देखो कितनी गंभीरता है। वे पहले सौम्य भाव से कंस को समझाते हैं, अरे कंस, तुमको अपने मरण का समाचार सुनकर इतना डर लग रहा है। अद्य वाप दष्टान्ते मृत्युर्वै प्राणिनाम ध्रुवः जिसका जन्म हुआ है उसका मरण तो एक ना एक दिन होने ही वाला है। तुम इनको मार डालोगे तो क्या तुम अमर हो जाओगे? थो, थोड़ा सोचो। जिसका जन्म हुआ है वह तो मरेगा ही। देह मरता है परंतु आत्मा तो अविनाशी है। आकाशवाणी सुनते ही तुम इनको मारने के लिए तैयार हो गए। गुणों की माया में इस प्रकार से मत फंसो। जब कंस ने इस बात को नहीं समझा तब वसुदेव जी भावना प्रधान तर्क देते हैं कि एषा तवानुजा बाला कृपणा पुत्री कोपमा, यह तो तुम्हारी छोटी बहन है, बाला और कृपणा है, बिल्कुल दीन है, पुत्री कोपमा तुम्हारी पुत्री के समान है। हन तुम नारहसी कल्याणी इमाम त्वम दीन वत्सल, तुम तो दीन वत्सल हो, अपनी छोटी बहन जो पुत्री के समान है उसको मारोगे। लेकिन उसका चित्त इतना उग्र हो गया था कि उसके ऊपर इसका भी कोई प्रभाव नहीं पड़ा। वसुदेव जी ने सोचा कि कंस पर तो इसका भी प्रभाव नहीं हो रहा है, अब किसी भी प्रकार इस समय को टाल सकें तो टालना चाहिए। देखो, मरण तो होने वाला है ही, देवकी का भी कभी ना कभी मरण होगा ही, लेकिन हम अपनी बुद्धि से, बल से जब तक संकट को टाल सकते हैं तब तक प्रयत्न करना चाहिए। और यद्यसौ न निर्वर्तेत नापराधोस्ति देहिनः, यदि सारे प्रयत्न करने के बाद भी वह नहीं टालता तब उसमें हमारा कोई दोष नहीं माना जाता। जैसे घर में कोई बीमार हो जाए, बहुत गंभीर स्थिति में हो और हम जानते हो कि वह बच नहीं सकता, तब भी जो प्रयत्न कर सकते हैं उसे तो करते ही हैं ना। अन्यथा बाद में यदि ऐसा लगे कि हम कुछ कर सकते थे परंतु किया नहीं, तो वह अपराध हो जाता है। लेकिन जो कर सकते हैं उसे कर लेने के बाद वह न भी बचे तो हमारे दिल में कोई टीस नहीं रह जाती कि देखो मैंने कुछ किया नहीं। तो अब क्या करें? वसुदेव जी ने बहुत सोचकर शांतिपूर्वक कहा, अरे कंस, तुमको देवकी से तो डर नहीं है ना? इसके जो पुत्र होने वाले हैं उनसे तुमको डर है। मैं तुमको वचन देता हूँ कि इसके जो पुत्र होंगे उन्हें मैं अपने हाथों से तुम्हें अर्पित कर दूँगा, फिर तुम्हें जो करना हो सो करना। देखो, कंस माने हिंसक। वसुदेव जी का चरित्र कितना उज्जवल होगा कि हिंसक वृत्ति वाले उस कंस को भी उनके वचनों पर विश्वास हो गया कि यदि ये मुझे वचन दे रहे हैं तो बाद में उसके विपरीत वर्तन नहीं करेंगे, अपने वचन से नहीं टलेंगे। कितने विश्वास पात्र रहे होंगे वसुदेव जी। इसीलिए तो भगवान उनके घर में आने वाले हैं। तो वसुदेव जी के वचन पर विश्वास करके कंस ने देवकी को छोड़ दिया। विदाई हो गई और वसुदेव देवकी अपने महल में रहने लगे। समय आने पर उनके पहले पुत्र का जन्म हुआ। जरा सोचो, पुत्र होने के बाद उसे देना।
पड़े तो माँ के हृदय की क्या दशा होगी। देवकी जी रोने लगी। वसुदेव जी का मन भी कहता है कि इस छोटे से बालक को मैं कंस को कैसे दे दूँ, लेकिन देखो वचन पूर्ति का धर्म निभाने के लिए वे छोटे से बालक को कंस के पास लेकर जाते हैं और कहते हैं, अपने पूर्व कथनानुसार हमारा यह बच्चा मैं तुमको देता हूँ। उनकी सत्यनिष्ठा, वचनबद्धता देखकर कंस का हृदय द्रवित हो गया। वह कहता है, इसे वापस ले जाओ, मेरा काल तो आठवां पुत्र है, पहला नहीं। वसुदेव जी को आश्चर्य तो हुआ, लेकिन वे कंस का स्वभाव जो कभी स्थिर नहीं रहता था जानते थे, अतः उन्हें कोई विशेष खुशी नहीं हुई। बालक को लेकर वे वापस चले गए। कंस द्वारा देवकी के छह पुत्रों की हत्या। इधर नारद जी कंस के पास आते हैं और कहते हैं कि यह काम ठीक नहीं हुआ, कंस तेरी बुद्धि बिगड़ गई है, भगवान की माया बड़ी गड़बड़ है, कौन सा पुत्र आठवां होता है। फिर उन्होंने आठ रेखाएँ खींच दी और फिर कहा कि तू इसको पहला कहता है ना, उधर से गिनने पर यह आठवां होता है कि नहीं। कहीं कहीं वर्णन आता है कि उन्होंने एक सर्कल बना दिया, उसकी परिधि पर आठ रेखाएँ खींच दी और कहा कि इस तरह गोलाई में रखेंगे तो प्रत्येक ही आठवां हो सकता है। यहाँ भागवत में बताया गया है कि नारद मुनि आकर कहते हैं, तुमको मालूम नहीं है, वसुदेव और देवकी के गर्भ से भगवान ही प्रकट होने वाले हैं और उनका साथ देने के लिए सारे देवता पहले से ही व्रजभूमि में आ चुके हैं। उनका पूरा मंच अब तैयार है। सारे असुरों को मारने के लिए उन्होंने पूरी तैयारी कर रखी है। इतना बोलकर वे चले गए। अब कंस की बुद्धि फिर गई। वह सोचने लगा, तो क्या यदुवंशियों के रूप में सारे देवता ही यहाँ आ गए हैं और भगवान विष्णु ही आठवें पुत्र के रूप में आने वाले हैं? कहते हैं कि कंस पूर्व जन्म में कालनेमी नाम का असुर था। कालनेमी ही फिर से यहाँ कंस बनकर आया है। कंस ने देवकी तथा वसुदेव को कारागृह में डाल दिया और उनके पुत्र को मार दिया। इतना ही नहीं, अपने पिता उग्रसेन को भी जेल में डाल दिया और स्वयं राजा बन बैठा। कहते हैं जो लालची दुष्ट राजा होते हैं वे माता पिता भाई इष्ट मित्र सबको दुख देने के लिए तैयार हो जाते हैं। कंस ऐसा ही अत्याचारी बन गया। प्रलंब, बक, पूतना, चाणूर, मुष्टिक, केशी आदि असुर तथा जरासंध, भौमासुर, बाणासुर आदि सब उसके साथी थे। जब देवकी का दूसरा पुत्र हुआ तो कंस ने उसको भी मार डाला। फिर तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, छह पुत्रों को उसने मार डाला। अब भगवान ने अपनी योग माया से कहा कि देवकी के सातवें गर्भ में शेष भगवान हैं, तुम ऐसा करो कि अपनी माया से उस गर्भ को खींचकर वसुदेव की दूसरी पत्नी रोहिणी जो गोकुल में है उसके गर्भ में स्थापित कर दो। गर्भ से खींच लिए जाने के कारण के कारण कर्षणात् उनका नाम संकर्षण होगा। यही उनका नाम बलराम भी होगा।
माया तो भगवान जैसा कहीं वैसा ही करने वाली है, सो माया ने वह कार्य कर दिया। मथुरा वासियों को लगा कि कंस के डर से देवकी का गर्भ गिर गया, लेकिन योग माया ने वहाँ दूसरा ही कार्य कर डाला था। वहाँ रोहिणी के गर्भ से शेष भगवान का जन्म हुआ। भगवान कहते हैं कि अब मेरे प्राकट्य का भी समय आ गया है। भगवान अपि विश्वात्मा भक्ता नाम भयंकर आविवेशान सभागेन मन आनक दुंदुभे। आनक दुंदुभि, यह वसुदेव जी का नाम है। भगवान सबसे पहले वसुदेव के देह में प्रकट हुए, उनके शरीर में तेज बन गए। उसी तेज को फिर देवकी ने धारण किया। इतना बड़ा तेज धारण करने के बाद भी देवकी उसको छिपा रही थी, परंतु वह छिप नहीं रहा था। छिपी हुई अग्नि के समान देवकी जी उस जेल में रह रही थी। लेकिन जब कभी कंस वहाँ आता और देवकी को देखता तो उसका दिल धक धक करने लगता था। बोले, यह पहले तो ऐसी नहीं दिखाई देती थी, इसका तेज कुछ बढ़ गया है, लगता है कि मेरा काल आ गया है यहाँ पर। एक विचार मन में आ सकता है कि नारद जी आकर इनको उकसा कर क्यों जाते हैं। कंस के मन में दया आ गई थी, उसने पहले बच्चे को वापस कर दिया था, लेकिन ये नारद जी क्यों बच्चों को मरवा रहे हैं? देखो, बात यह है कि किसी अपराधी को पकड़ने के लिए भी अनेक प्रमाण इकट्ठे करने पड़ते हैं। उसको सरल भाषा में कहते हैं, पाप का घड़ा भरना है। कंस पाप तो कर रहा था, लेकिन छोटे छोटे नवजात शिशुओं को मारना बहुत बड़ा पाप होता है। नारद जी का विचार यह था कि इसके पाप का घड़ा जल्दी भरेगा तो इसका मरण भी जल्दी होगा, अन्यथा यह कंस दूसरे असुरों के साथ मिलकर लंबे समय तक लोगों को दुख कष्ट देता रहेगा। अब बात ऐसी है कि नारद जी ने सोचा कि यदि कंस उन शिशुओं को मारेगा तो उसका उग्र स्वभाव ज़्यादा प्रकट होगा, तब भगवान भी जल्दी प्रकट होंगे और इसका नाश भी जल्दी होगा, इसका भी कल्याण होगा और लोगों के लिए भी शांति हो जाएगी। दूसरी बात यह है कि वे कंस के मन में भय बिठाना चाहते थे, अन्यथा आकाशवाणी की भी क्या जरूरत थी कि आठवां गर्भ भगवान चुपचाप आते तो कोई मजा ही नहीं आता। अर्थात भय से कंस की वृत्ति निरंतर कृष्ण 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 कृष्णाकार नहीं बनती। देखो, भयानक भी एक रस है। रस की निष्पत्ति तभी होती है जब स्थायी भाव, विभाव, संचारी भाव आदि सब हों। साहित्य में बताया जाता है कि कोई भी रस उत्पन्न होता है तो क्रम से होता है। जैसे हमें किसी की हत्या का वर्णन करना हो और सीधे पहले ही वाक्य में कह दें कि एक आदमी आया और उसने दूसरे आदमी को मार डाला तो कुछ लगेगा ही नहीं। लेकिन यदि उसकी पृष्ठभूमि तैयार करके ऐसा वर्णन करें कि अमावस्या की रात थी, सब ओर घना अंधकार छाया हुआ था, बारिश हो रही थी, उल्लू जोर जोर से चिल्ला रहा था, बीच बीच में बिजली चमक जाती थी, उस समय एक आदमी जंगल में चला जा रहा था, तो यह सारा वर्णन मन में भय के भाव को बढ़ाता रहता है।
उद्दीप्त करता रहता है। अब क्या होने वाला है, फिर क्या होने वाला है, यह सोच सोच कर भय उत्पन्न होता है। निरंतर एक ही वृत्ति उत्पन्न होने लगती है। यहाँ कंस के मन में भी भय उत्पन्न करना है, जिससे वह निरंतर भगवान का स्मरण करता रहे। नारद जी ने उस पर बड़ा उपकार कर दिया। उनको मालूम था कि कंस प्रेम से तो भगवान को याद नहीं कर सकता, उसमें इतनी भी ताकत नहीं थी कि भगवान से द्वेष करे। हाँ, उसे भय हो सकता था। वह श्लोक हम पहले देख चुके हैं कि काम से, स्नेह से, भय से, द्वेष से या किसी भी भाव से भगवान का स्मरण करें तो उससे भी मुक्ति हो सकती है। इसीलिए नारद जी ने ऐसा काम किया और इसीलिए आकाशवाणी भी हुई। देखो उसकी स्थिति कैसी हो गई। सोचने लगा कि अब मैं क्या करूं, मार डालूं इस गर्भवती स्त्री को। लेकिन न जाने कैसे उसके मन में धर्म का विचार आ गया। उसे लगा कि नहीं, यह स्त्री है, मेरी बहन है, गर्भवती है। गर्भवती स्त्री को यदि मैं मार डालूंगा तो जगत में मेरा यश नहीं होगा, सब लोग मुझे बड़ा पापी कहेंगे। देखो उसको भी लगा कि लोग मुझे पापी कहेंगे, जीते जी भी मेरा नाम खराब होगा और मरने के बाद भी सब लोग बोलते रहेंगे कि इसने गर्भवती स्त्री को मार डाला। ऐसा सोचकर उसने निश्चय किया कि जब बच्चे का जन्म होगा तब देखेंगे। लेकिन आसीन संविष्टिष्ठन भुंजान पर्यटन महीम चिंतयानो ऋषिकेशम अपश्यत तन्मयम जगत। कंस बैठा हो, चाहे महल में प्रवेश कर रहा हो, खड़ा हो, भोग कर रहा हो, घूम रहा हो, चाहे जो कर रहा हो, उसके मन में जब देखो तब ऋषिकेश का ही चिंतन होता रहता था। तन्मयम जगत, पूरा जगत उसको हरिमय दिखाई देने लग गया। भय के कारण उसको लगता था कि जैसे कोई उसे मारने के लिए तैयार खड़ा है। सब जगह कंस को वही दिखाई देने लगा। इस प्रकार उसके चित्त में एक ही वृत्ति का पुनरावर्तन होने लगा। देखो नारद जी ने कैसा उपकार कर दिया उस पर। उधर ब्रह्मा जी को मालूम पड़ा कि देवकी के गर्भ में भगवान आ गए हैं, तो वे शंकर जी तथा सारे देवताओं को लेकर वहां आते हैं और उनके प्राकट्य के पहले ही स्तुति करते हैं। ब्रह्मादि देवताओं द्वारा गर्भस्थ भगवान की स्तुति। सत्यव्रतम सत्यपरम त्रिसत्यम सत्यस्य योनिं निहितं च सत्ये सत्यस्य सत्यमृत सत्यनेत्रम सत्यात्मकं त्वाम शरणं प्रपन्ना। कहते हैं आप सत्यव्रत हैं, आपकी प्राप्ति का साधन भी सत्य ही है। आप तीनों कालों में सत्य हैं, सत्य के भी सत्य हैं, सत्य स्वरूप हैं। हम आपकी शरण में आए हैं और प्रपन्न भी हैं। शृण्वन् गृणन् स्मरन् चिन्तयन् नामानि रूपाणि च मंगलानि ते क्रियासु यत् यस्त्वचरणारविन्दयो आविष्ट चेता न भवाय कल्पते। जो आपके गुणों का श्रवण, कीर्तन, चिंतन, स्मरण करता है, वह पुनः इस संसार में नहीं आता। भगवान, आप जल्दी से प्रकट होइए और हमारे दुख दूर कीजिए। फिर उन्होंने देखा कि देवकी जी कंस के भय से भयभीत हो रही हैं, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि मेरा बच्चा होने वाला है और कंस को मालूम है कि यह मेरा आठवां बच्चा है। इसीलिए दिष्टयाम्बते कुक्षिगत परपुमान अंशेन साक्षात भवा, भगवान भवाय नः। ब्रह्मा जी देवकी जी से कहते हैं, बड़े भाग्य की बात है कि परम पुरुष ही आपके गर्भ में आ चुके हैं। माँ भूत भयम भोजपतेर मुमूर्षो। भोजपति कंस अब मरणासन है, मरने ही वाला है। उससे भयभीत होने की कोई ज़रूरत नहीं है। यह बालक तो यदुवंश की तथा आप सबकी रक्षा करने वाला है। आप चिंता मत कीजिए। ऐसा कहकर ब्रह्मा जी अंतर्ध्यान हो गए। भगवान का प्राकट्य, श्री कृष्णावतार। आगे बहुत सुंदर वर्णन है। काल में भगवान ने कहा, काल से भगवान ने कहा, भगवान, आप लोग मेरी बहुत हँसी उड़ाते रहते हैं। कहते हैं, यह काल भगवान का कभी स्पर्श नहीं कर सकता। काल क्या कर लेगा भगवान का? भगवान तो अकाल हैं, त्रिकालातीत हैं, काल के परे हैं, ऐसा बोलते रहते हैं। काल तो भगवान के लिए चटनी है, आचार है, ऐसा बोलते रहते हैं। मेरी तो पूरी तरह से मानहानि कर डाली लोगों ने। आप कुछ कीजिए जिससे मुझे भी थोड़ा वैभव प्राप्त हो, कुछ गौरव प्राप्त हो। भगवान ने कहा अच्छा मैं कालातीत हूँ, लेकिन अब मैं काल में आऊँगा। रामावतार के समय मैं दिन में आया था, अब मैं रात के समय आऊँगा। तब सूर्यवंश में आया था, अब चंद्रवंश में आऊँगा। भगवान सबके लिए समान है। यहाँ वे अपना समत्व दिखा रहे हैं। कहते हैं, उस समय नवमी के दिन आया था, अब अष्टमी के दिन आऊँगा। नवमी पूर्ण ब्रह्म की संख्या है, नौ की संख्या हमेशा पूर्ण रहती है। नौ दुनी अठारह, आठ और एक नौ नौ तिया सत्ताईस, सात और दो नौ। हर बार नौ संख्या नौ ही बनी रहती है। यह नौ ब्रह्म का प्रतीक है। भगवान ने कहा, उस समय ब्रह्म की संख्या में आया था, अब इस समय माया की संख्या में आऊँगा। आठ माया की संख्या है, लेकिन माया स्वयं भगवान की है। अष्टधा प्रकृति ही भगवान की माया है। अव्यक्त, महत तत्व, अहंकार और पंच महाभूत, ये ही आठ प्रकृतियाँ हैं। इसीलिए भगवान की पत्नियाँ भी सोलह हजार एक सौ, सोलह हजार आठ या सोलह हजार एक सौ आठ हैं। उनमें जो आठ हैं, रुक्मणी, सत्यभामा, जाम्बवती, कालिंदी, मित्रविंदा, सत्या, भद्रा व लक्ष्मणा, ये भगवान की अष्टधा प्रकृति हैं। इसीलिए भगवान ने कृष्णावतार में माया के ज़्यादा ही कार्य किए। कृष्णावतार में वे अष्टमी माया की संख्या के दिन आए। प्रकृतिम स्वमधिष्ठाय संभवाम्यात्मयाय मायया।
अपनी अष्टधा प्रकृति पर अपना पूरा वश रखते हुए भगवान माया से प्रकट होते हैं। इस बार भगवान कृष्ण पक्ष में आए हैं। देखो उस समय का कैसा वर्णन किया गया है। श्री शुक उवाच, अथ सर्वगुणोपेतः काल परमशोभनः य ह्ये वा जन जनमर्क्ष शान्तरक्षगृहतारकं दिशः प्रसेदुर्गगणनं निर्मलोढुगणोदयं मही मंगलभूयिष्ठ पुरग्रामव्रजाकरा नद्य प्रसन्नसलिला हृदा जलरुहरिश्रयः द्विजालिकुलसन्नाद तबका वनराजयः ववौ वायुसुखस्पर्शः पुण्यगन्धवः शुचिः अग्नयश्च द्विजातीनां शान्तास्तत्र समन्धित। मनांस्यासन् प्रसन्नानि साधूनां सुरद्रुहां जायमाने जने तस्मिन् नेदुर्दुन्दुभयो दिवि। जगुः किन्नरगन्धर्वान् तुष्टुस्तुवु सिद्धचारणाः विद्याध विद्याधर्यश्च ननृतुरप्सरोभिः समः समं सदा। मुमूर्चुर्मुनयो देवाः सुमनांसि मुदान्विताः मन्दं मन्दं जलधरा जगर्जुर्सु जगर्जुर्नुसागरम्। निशीथे तम उद्भूते जायमाने जनार्दने देवक्यां देवरूपिण्यां विष्णु सर्वगुहाशयः आविरासीद यथा प्राच्यां दिशिन दुरिव पुष्कलः। अथ सर्वगुणोपेतः कालः परमशोभनः। सर्वगुण संपन्न अत्यंत शोभन काल आ गया है। शुभ नक्षत्र उदित हुए हैं। सभी ग्रह नक्षत्र अपने उच्च स्थान पर विराजमान हैं। सारी दिशाएँ प्रसन्न हो गई हैं। गगनम निर्मलोढ़ु गुणोदयम, आकाश निर्मल है। नद्य प्रसन्न सलिला, सारी नदियों में शुद्ध जल प्रवाहित हो रहा है। पृथ्वी पर जितने भी वन, उपवन, ग्राम आदि हैं, उनकी शोभा बढ़ गई है। सरोवरों में पानी स्वच्छ है और कमल खिले हुए हैं। ववौ वायु सुख स्पर्श पुण्य गंध वह शुचि, शीतल मंद सुगंधित वायु बह रही है। देखो यहाँ पूरी प्रकृति की शुद्धि बता रहे हैं। आध्यात्मिक अवतार की जब बात होती है तो सारी प्रकृति माने हमारा अंतःकरण जब शुद्ध हो जाता है तब वहाँ भगवान प्रकट होते हैं। जिनके पुत्र बनकर भगवान प्रकट होने वाले हैं, उन देवकी और वसुदेव की शुद्धि तो पहले ही बता दी गई थी।
अब जिस सृष्टि में वे आ रहे हैं, उसकी सुंदरता, शोभा, शुद्धता दिखा रहे हैं। सारी प्रकृति भगवान का स्वागत करने के लिए तैयार है। अब तक ब्राह्मणों की सारी अग्नियाँ ठीक से प्रज्वलित नहीं हो रही थी, क्योंकि असुर उन्हें यज्ञ याग आदि करने नहीं देते थे। अग्नि की बजाय धुआँ ही ज़्यादा निकलता था, लेकिन अब इनकी अग्नि भी निर्धूम हो गई है, प्रज्वलित हो गई है। मनांस्यासन प्रसन्नानि साधूनाम, साधुओं के मन प्रसन्न हो गए हैं, क्योंकि भगवान आने वाले हैं। अभी भगवान प्रकट हुए भी नहीं, लेकिन आकाश में दुंदुभियां बजने लगी। किन्नर, गंधर्व, सिद्ध, अप्सरा, विद्याधर, चारण, ये सब प्रसन्न मन से नृत्य करने लग गए। सारे देवता प्रसन्न होकर फूलों की वर्षा करने लग गए। मंदम मंदम जलधरा जगर जुर नुसागरम, वहाँ बादलों की मंद मंद गर्जना भी होने लगी। फिर बारिश होने लगी और जलधारा बहने लगी। निशी थे तम उद्भू तमुद्भूते। देखो, कृष्ण पक्ष की रात्रि है, मध्यरात्रि। जायमाने जनार्दने, भगवान जनार्दन यद्यपि सर्व गुहाशय, सभी के हृदय गुहा में विराजमान हैं, तथापि देवकी के गर्भ से वहाँ पर प्रकट हुए। अवतार का अर्थ कभी ऐसा न समझना कि ऊपर से नीचे आए, वे तो सबके हृदय में बैठे हैं, जहाँ हैं वहीं सिर्फ प्रकट हुए। आविरासीद यथा प्राच्याम दिशिन दुर्रैव पुष्कलः, जैसे प्राची दिशा में चंद्रमा का उदय होता है, वैसे ही वे कारागृह में प्रकट हुए। देखो, रामावतार में भगवान ने महल में अवतार लिया था, तो अब कृष्णावतार में जेल में प्रकट होते हैं। बोलिए श्री कृष्ण चंद्र भगवान की जय। भगवान का अवतार कारागृह में मध्य रात्रि के समय चुपचाप हुआ, इसीलिए हमें भी उनका जन्मोत्सव चुपचाप मनाना चाहिए, ज़्यादा शोरगुल नहीं करना चाहिए। कंस को पता चल जाएगा, कंस को अभी पता नहीं चलना चाहिए। देखो, भगवान राम जी का अवतार दिन में बारह बजे होता है तो उसे तो बड़े उत्साहपूर्वक मनाना चाहिए, लेकिन श्री कृष्ण अवतार तो चुपचाप कर लेना चाहिए। तो कंस के कारागृह में भगवान प्रकट हुए। कैसे प्रकट हुए मालूम है? तम अद्भुतम बालकम अम्बुजेक्षणं चतुर्भुजं शंखगदायुर्युधायुधं श्रीवत्सलक्ष्मं गलशोभिकौस्तुभं पीताम्बरं सान्द्रपयोदसौभगं महार्हवैदूर्यकिरीटकुण्डल त्विषापरिष्वक्तसहस्रकुन्तलम् कांचन अंगद कंकणादिभिः विरोचमानम वसुदेव ऐक्षत। वसुदेव जी ने देखा कि सामने एक अद्भुत बालक है। अब तक देवकी के जो बालक हुए थे, वे सामान्य ही थे, लेकिन यह बालक अद्भुत है। कैसा है? अंबुजेक्षणम, उसके नेत्र कमल के समान है। चतुर्भुज, शंख गदायुर्युदायुधम, चार हाथ हैं जिनमें शंख, चक्र, गदा, पद्म लिए हुए हैं। श्रीवत्सलक्ष्मम गलशोभिकौस्तुभम, छाती पर श्रीवत्स चिन्ह है, श्रीवत्स चिन्ह है, गले में कौस्तुभ मणि है, पीताम्बर धारण किया हुआ है और जैसा जल से भरा हुआ बादल होता है वैसा ही नील मेघ श्याम वर्ण है भगवान का। उद्दाम कांच्याङ्गद कंकणादिभिः विरोचमानम वसुदेव ऐक्षत। आभूषणों से अलंकृत भगवान वहाँ प्रकट हुए हैं और वसुदेव जी उनको देख रहे हैं। स विस्मयोत्फुल्ल विलोचनो हरिम सुतम विलोक्यानक दुंदुभिस्तदा कृष्णावतारोत्सव संभ्रमो स्पृशन मुदा द्विजेभ्यो युतमाप्नुतो गवाम। उनका हृदय प्रसन्नता से भर गया। उन्हें लगा कि यह तो दान पुण्य करने का समय है, लेकिन मैं तो जेल में पड़ा हूँ, मैं क्या करूँ? ऐसा सोचकर उन्होंने मन ही मन संकल्प कर लिया कि अवसर मिलते ही मैं बहुत सारे ब्राह्मणों को हजारों गायें दे दूंगा, वस्त्र, आभूषण, धन सब कुछ दे दूंगा। परम पुरुष को सामने प्रकट हुए देखकर वसुदेव जी कहते हैं, विदितोऽसि भवान साक्षात पुरुषः प्रकृते परः केवल अनुभव आनंद स्वरूपः सर्वबुद्धिर्दृक्ः। मैं जानता हूँ कि समस्त प्रकृति के परे केवल अनुभवानंद स्वरूप सबकी बुद्धि के साक्षी रूप आप ही यहाँ प्रकट हुए हैं। त्वमस्य लोकस्य विभो रिरक्षिषु गृहेऽवतीर्णोऽसि ममाखिलेश्वर राजन संज्ञासुर कोटियूथपै निर्व्यूहयमाना निहनिष्यसे चमुः। आप अपने पूरे तेज के साथ मेरे ऊपर कृपा करने के लिए मेरे घर में प्रकट हुए हैं और भविष्य में सारे असुरों का संहार करने वाले हैं, यह भी मैं जानता हूँ। आपको नमस्कार। तब देवकी जी को भी स्थिति का भान होता है। देवकी जी भी उस रूप को देखती हैं, फिर हाथ जोड़कर कहती हैं, रूपम यत यत प्राहुर व्यक्तमाद्यम ब्रह्म ज्योतिर निर्गुणम निर्विकारम सत्तामात्रम निर्विशेषम निरीहम स त्वं साक्षाद विष्णु अध्यात्म दीपः।
जिसको निर्गुण निर्विशेष सच्चिदानंद स्वरूप कहते हैं, आप वही अध्यात्म दीप हैं। आप ही यहाँ प्रकट हुए हैं। मृत्यु से भयभीत होकर जीव दसों दिशाओं में भागता रहता है, उसको मृत्यु से कभी सुरक्षा नहीं मिलती है। लेकिन जब वह आपके चरण कमलों का आश्रय ग्रहण कर लेता है, तब स्वस्थ शेते, स्वस्थ होकर आराम से सो जाता है, क्योंकि तब मृत्यु उससे दूर भाग जाती है। आप तो ऐसे भगवान हैं, लेकिन माँ का हृदय देखो, एक ओर तो भगवान को निर्गुण स्वरूप को, ऐश्वर्य को भी जानती हैं और दूसरी ओर कहती हैं, अरे आपका तेज सब ओर फैल गया है, जल्दी से उसका संवरण कर लीजिए, कंस को पता चल जाएगा तो वह आपको मार डालेगा, आप इस रूप को छोड़ दीजिए, इन चर्म चक्षु वाले लोगों को अपना रूप मत दिखाइए, ये लोग समझते नहीं हैं। माँ का हृदय है। भगवान के ऐश्वर्य दर्शन के साथ साथ वात्सल्य का कैसा विस्मयकारी मिश्रण दिखाई दे रहा है। कहती हैं, जन्मते मय्यसौ पापो माँ विद्या मधुसूदन समुद्विजे भगवदेतो कंसाद अहम धीरधिः। पापी कंस को पता न चले कि मुझसे आपका प्राकट्य हुआ है। कंस के भय से मैं भयभीत हूँ। देखो, कंस जब देवकी को मारने के लिए आया तब देवकी को डर नहीं लगा। कहती हैं, मुझे अपने लिए कंस का डर नहीं लगता, लेकिन वह आपको मारेगा इसका मुझे डर लग रहा है, भय हो रहा है। यह जो माँ का प्यार होता है यह बहुत ही विलक्षण और विचित्र प्रकार का होता है। ऐसा प्रेम किसी किसी भाग्यशाली को ही प्राप्त होता है। देवकी जी कहती हैं, भगवान आप अपना यह रूप जल्दी से छोड़कर सामान्य शिशु के जैसे बन जाइए। यह सोच सोचकर मेरी बुद्धि चकरा रही है कि सारे विश्व को अपने में समा लेने वाले भगवान मेरे गर्भ में आए हैं। अहो नृलोकस्य विडंबनम ही तत्, इससे बढ़कर क्या विडंबना हो सकती है। भगवान कहते हैं, माँ मैंने अपना यह रूप तुम्हें क्यों दिखाया मालूम है? क्योंकि पूर्व जन्म में तुम पृश्नि थी और वसुदेव सुतपा थे, दोनों ने तप किया था मुझे पाने के लिए, लेकिन मैंने अपनी माया से तुम दोनों को मोहित कर दिया और तुम दोनों ने मोक्ष के बजाय मुझे पुत्र रूप में मांग लिया। और यह पहली बार नहीं, तीसरी बार मैं तुम्हारा पुत्र बनकर आया हूँ। पहली बार मैं पृश्निगर्भ बनकर आया, दूसरी बार वामन बनकर आया और अब तीसरी बार आया हूँ अपने तथा तुम्हारे पूर्व जन्मों अवतारों का स्मरण कराने के लिए ही मैंने तुम्हें यह रूप दिखाया है। युवाम माम पुत्र भावेन ब्रह्म भावेन चास्कृत चिंतयन्तौ कृत्स्नेहौ यास्ये थे मदगतिम पराम। तुम दोनों पुत्र भाव से मुझसे प्रेम करते हुए साथ ही साथ ब्रह्म भाव से मेरा चिंतन भी करते रहना। इससे तुम दोनों मुक्त हो जाओगे। देखो, यहाँ रस भरी बात यह है कि ये दोनों भगवान को पुत्र के रूप में नहीं चाहते थे। भगवान ही इनको माँ एवं पिता के रूप में चाहते थे। थोड़ा सोचो तो सही, इन्होंने भगवान को पुत्र रूप में प्राप्त करने के लिए थोड़े ही तप किया था। वे तो मोक्ष के लिए ही तप कर रहे थे, लेकिन वर मांगने के समय भगवान ने इनकी बुद्धि मोहित कर दी। यह बात भगवान ने स्वयं कही है। न वव्रार्थे पवर्गम में मोहितो मम मायया। मेरी माया से मोहित होकर ही तुम दोनों ने मोक्ष नहीं मांगा। इसका अर्थ क्या हुआ? भगवान वैकुंठ में बैठे बैठे उकता जाते हैं। इसीलिए जब सनत कुमार ने जय विजय को शाप दिया था और उन्हें बुरा लग रहा था कि मैंने कैसे भगवान के पार्षदों को ऐसा शाप दे दिया, वे बार बार क्षमा मांग रहे थे तो भगवान ने कहा था, तुमको क्यों बुरा लग रहा है? मैं भी यहाँ बैठा बैठा ऊब रहा हूँ, मैं भी नीचे जाना चाहता हूँ। यहाँ जब देखो तब लक्ष्मी जी पाँव दबाती रहती हैं। देखो, इस बात में कितना प्यार भरा हुआ है कि पृश्नि और सुतपा तो नहीं चाहते थे, लेकिन भगवान ही इनको अपने माता पिता बनाना चाहते थे। भगवान इनके पुत्र बनना चाहते थे, उस सुख का अनुभव करना चाहते थे। क्योंकि आपको सच्ची बात बताएँ तो जब देखो तब कोई आए, माला पहनाता रहे, नमस्कार करता रहे, यह सब बड़ा कठिन लगता है। जब देखो तब हे जगन्नाथ, हे जगत स्वामी, हे सच्चिदानंद सुनते रहना भी क्या बड़ा अच्छा लग सकता है। भगवान को भी कभी डांट खाने का मन करता है। इसीलिए वे यशोदा के पुत्र बनकर आए, क्योंकि रामावतार में भी उनको वह सुख नहीं मिल सका। क्या करें? कौशल्या दशरथ जी ने उन्हें कभी मारा नहीं, कभी बांधा नहीं, कभी डांटा भी नहीं, कभी कुछ किया ही नहीं। श्री कृष्ण को लेकर वसुदेव जी का गोकुल जाना। वसुदेव देवकी दोनों के देखते ही देखते भगवान प्राकृत शिशु के समान बन गए। फिर वे वसुदेव जी से कहते हैं, जल्दी से मुझे एक टोकरी में रखो और यहाँ से गोकुल ले चलो। देखो, गोकुल शब्द कितना अच्छा है। गोकुल का एक अर्थ होता है जहाँ गायों का ही परिवार हो। भगवान का गोत्र तो बड़ा दुर्गम है, सारी जाति नीति कुल गोत्र और वर्णाश्रम के परे होते हुए भी वे क्षत्रिय वंश में आए और उसके बाद गोकुल में वैश्य कुल में गए। कृषि गौर रक्ष वाणिज्यम वैश्य कर्म स्वभावजम। नंद आदि सारे गोप वैश्य हैं। अब देखो, भगवान क्षत्रिय हैं, वैश्य हैं कि ब्राह्मण हैं, क्या हैं? वामनावतार में वे ब्राह्मण के रूप में आए थे, यहाँ क्षत्रिय के रूप में आते हैं और फिर वैश्य परिवार में चले जाते हैं। यहाँ दूसरी बात यह है कि वे वसुदेव देवकी के पुत्र हैं, लेकिन बाल लीला का सुख तो उन्होंने यशोदा और नंदा, नंद जी को दे दिया। इसी से भगवान क्या जताना चाह रहे हैं?
यही कि भाव से जो मुझे अपना पुत्र मान लेते हैं, बस मैं उन्हीं का पुत्र बन जाऊँगा। तो किसी को यह सोचने की ज़रूरत नहीं है कि मुझे कब ऐसा अवसर मिलेगा जब भगवान मेरे पुत्र बनकर आएँगे। अरे बनेंगे क्या? आप प्यार से अभी उनको पुत्र के जैसा मान लो तो वे आ जाएँगे। आपके सामने बैठकर आपसे भी मक्खन मांगेंगे। आज भी आप करके देखो होता है कि नहीं। कहने का तात्पर्य यही है कि जो उनके प्राकट्य के निमित्त बनते हैं, उनके पुत्र तो भगवान बनते ही हैं, लेकिन जो भाव से मानने वाले हैं, उनके भी पुत्र बनते हैं। गोकुल का दूसरा अर्थ होता है इंद्रियों का परिवार। गो माने इंद्रियाँ। इस दृष्टि से इंद्रियों के परिवार को गोकुल कहते हैं। भगवान के अवतार लेने का अर्थ है कि वे देह, इंद्रिय, प्राण तथा बुद्धि के संघात में आ जाते हैं। प्रायः कहा जाता है कि भगवान देह, इंद्रिय, मन, बुद्धि के परे हैं। क्या वे इनमें नहीं हैं? भगवान कहते हैं, मैं इनके परे हूँ, बाहर हूँ, तो इनके अंदर कौन है? शैतान है क्या? तुम्हारी इंद्रियों में कौन बैठा हुआ है? तुम्हारे मन में कौन बैठा हुआ है? अत्रैव संतवात्मनि धी गुहायाम। विवेक चूड़ामणि में कहा गया है कि वे तो हमारे ही भीतर बुद्धि गुहा में स्थित हैं। भगवान वसुदेव जी से कहते हैं, मुझे गोकुल ले चलो। वसुदेव जी ने कहा, महाराज आपको ले चलें सो तो ठीक है, लेकिन दरवाज़ों में ताले लगे हैं और सारे पहरेदार सोए पड़े हैं। बोले, मैं जो कहता हूँ सो करो। भगवान सामान्य बालक बन गए। उनको टोकरी में डालकर वसुदेव जी चल पड़े तो सारे दरवाज़ों के ताले अपने आप खुल गए। भगवान की माया के कारण पहरेदार ऐसे खर्राटे मारते हुए सो रहे थे जैसे कोई घोड़े बेचकर सो रहा हो। देखो, ब्रह्म जब आएगा तो दरवाजे खुलेंगे ही, अन्यथा भगवान के आने का प्रयोजन ही क्या है। ब्रह्म आया तो दरवाजे खुल गए, सारे असुर सो गए। वसुदेव जी भगवान को उठाकर ले जा रहे हैं। मराठी में बहुत सुंदर पद लिखा गया है, वसुदेव निधाले नंद धरी। देखो कैसा वर्णन है। वसुदेव जी चलते जा रहे हैं, बूंदाबांदी हो रही है, भगवान के ऊपर शेष नाग छत्र किए हुए हैं। नंद जी के घर जाने के लिए जब वसुदेव जी यमुना जी में प्रवेश किया तो वह बढ़ने लगी। वसुदेव जी की कमर तक आ गई, फिर छाती तक, कंधे तक और फिर गले तक आ गई, लेकिन वे चलते जा रहे हैं। कैसा विश्वास है! वह इसलिए कि उनके मस्तक पर भगवान हैं। भगवान ने सोचा, यमुना जी ऐसी बढ़ती क्यों जा रही हैं, ऐसे तो ये मेरे पिताजी को डुबो देंगी। भगवान समझ गए कि यमुना जी उनके चरण स्पर्श करना चाह रही हैं। टोकरी में से पता नहीं कैसे धीरे से अपना पैर निकाल ही लिया और जल का स्पर्श कर लिया।
यमुना जी को भगवान का स्पर्श प्राप्त हुआ तो वे बोली, ये तो मेरे ही भगवान हैं। तब वे स्वतः ही पूर्ववत हो गई और वसुदेव जी को रास्ता मिल गया। वे चले जा रहे हैं। जब वे गोकुल पहुँचे तो उन्होंने देखा कि सारा गोकुल सोया पड़ा है। अब देखो, वसुदेव जी के गोकुल जाने का यह जो प्रसंग है, इसका वर्णन श्रीमद् भागवत में थोड़ा अलग प्रकार से है। यहाँ कहते हैं कि भगवान की प्रेरणा से वसुदेव जी उन्हें गोद में लेकर चल पड़े तो सारे द्वार अनायास खुल गए। रास्ते में शेष जी अपने फनों से भगवान के ऊपर छत्र बनाकर चल रहे थे, जिससे कि जल की फुहारों से उनकी रक्षा हो। फिर यमुना जी ने भी उन्हें मार्ग दे दिया। गोकुल पहुँचने पर वसुदेव जी ने देखा कि सब लोग सोए पड़े हैं। देखो, गोकुल में यशोदा जी भी गर्भवती थी और उनको भी उसी समय बच्चा हुआ, लेकिन उनको इतना ही ज्ञात हुआ कि बच्चा हुआ है। तब तक भगवान की माया ने उन्हें ऐसा मोहित किया कि वे थक कर सो गई। यशोदानंद पत्नी च जातम परम बुद्ध्यत न तल्लिंगम परीक्षांता निद्रयापगत स्मृति। निद्रा के कारण उनको पता ही नहीं चला कि लड़का हुआ या लड़की। अब वसुदेव जी यशोदा जी के पास आते हैं, जहाँ भगवान की माया, योग माया प्रकट हुई हैं। वसुदेव जी ने अपने बालक को उनके पास सुला दिया और माया को लेकर वापस कारागृह में आ गए। जैसे ही माया अंदर आई, जेल के दरवाजे पूर्ववत बंद हो गए। देखो, ब्रह्म आया तो दरवाजे खुल गए और माया आई तो दरवाजे बंद हो गए, ताले लग गए। माया भी खूब माया करना जानती है। वह इस तरह से रोई कि सारे पहरेदार जाग गए। जैसे ही उनको भान हुआ कि हमको नींद आ गई थी, वे बेचारे घबरा कर दौड़ पड़े कंस को सूचना देने के लिए। योग माया की भविष्यवाणी। कंस को वैसे भी ठीक तरह से नींद नहीं आती थी। जैसे ही उसने सुना कि बच्चे का जन्म हुआ है तो उठकर सीधे दौड़ पड़ा और सूतिका गृह में पहुँच गया। देवकी कहती हैं कि यह लड़का नहीं, लड़की है, तुम्हें लड़की की हत्या नहीं करनी चाहिए। बोले, कुछ नहीं, लड़का हो या लड़की, तुम्हारी माया मेरी समझ में नहीं आती है। लड़की कब लड़का बन जाएगी, इसका कोई भरोसा नहीं है। वह इतना घबराया हुआ था कि बच्ची को पैरों से पकड़कर गोल गोल घुमाते हुए उसने एक पत्थर पर पटक दिया। लेकिन माया कहीं राक्षस के हाथ में आने वाली है। वह उसके हाथ से फिसल कर निकली और अष्टभुजा देवी के रूप में प्रकट होकर बोली, अरे मूर्ख, तू मुझे क्या मारता है? तेरा काल तो पहले ही जन्म ले चुका है। अब व्यर्थ ही निर्दोष बालकों की हत्या करना छोड़ दे। किम मया हतया मंद जातः खलु त्वान्तकृत यत्र क्व वा पूर्वशत्रुर्मा हिंसी कृपा कृपणान वृथा।
इतना कहकर देवी अंतर्ध्यान हो गई। अब देखो, यहाँ भी देवी को बोलने की क्या ज़रूरत थी? वे चुप रह सकती थी, लेकिन कंस के मन में और ज़्यादा भय उत्पन्न करना था, इसीलिए बता दिया उसे। वह कहाँ है यह नहीं बताया। इससे कंस की चिंता और भी बढ़ गई। देवी की बात सुनकर न जाने कंस को क्या हुआ कि वसुदेव और देवकी के पास जाकर कहता है, मुझे क्षमा कर दो मेरी बहन, मैंने तुम्हारे ऊपर बड़ा अत्याचार किया। उसको न जाने कैसा डर लगा कि वह देवकी को समझाता है कि पूरी दुनिया काल के वश में है, जिसका जन्म होता है उसका मरण भी होता है, कौन किसको मारता है, तुम दुखी नहीं होना। देखो, यह राक्षस की वृत्ति होती है, अपना दुख सत्य है और दूसरे का दुख मिथ्या। हिरण्यकश्यपु का उपदेश हम देख चुके हैं। यहाँ कंस भी उपदेश देता है। वह भी वेदांत पढ़ता था, लेकिन वेदांत पढ़ने के बाद भी ऐसी बात बोलता है। यह कंस है और वह हिरण्यकश्यपु था, यह ध्यान में रखना। फिर कहता है कि यह सब अज्ञान से उत्पन्न बुद्धि है कि यह मेरा, यह पराया, तुम लोग मुझे क्षमा कर दो। ऐसा कहकर कंस ने उनके चरण पकड़ लिए और उन्हें कारागार से मुक्त कर दिया। वसुदेव जी ने कहा कि तुम जो कह रहे हो वह तो ठीक है, सब अविद्या का ही खेल है। कंस ने देखा कि वसुदेव देव की ज़्यादा नाराज नहीं है, तो उनसे अनुमति लेकर वह अपने महल में चला गया। अगले ही दिन उसने मंत्रियों को बुलवाकर सारी घटनाएँ उन्हें सुना दी। थोड़ी देर के लिए कंस को जो सद्बुद्धि प्राप्त हो गई थी, वह इन सब असुरों के संग से पुनः बदल गई। उसके सारे मंत्री दैत्य थे, असुर थे। उनकी नीतिहीन मंत्रियों ने कहा कि हम आज ही नगरों, गांवों और अन्य स्थानों के सारे नवजात शिशुओं को मार डालेंगे, चाहे वे दस दिन के हों, उससे कम दिनों के हों या उससे अधिक दिनों के हों। देवता लोग हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे। उनका मूल है विष्णु, उसकी माया समझी नहीं जा सकती। इसीलिए वेदवादी ब्राह्मण, तपस्वी, यज्ञ, याग, गायें आदि जो उसके रहने के स्थान हैं, हम उन सब का नाश करेंगे। नंद घर में भगवान का जन्मोत्सव। अब हम चलते हैं नंद भवन में। वहाँ बड़े धूमधाम से उत्सव मना सकते हैं, क्योंकि वहाँ कुछ छिपाना नहीं है। प्रातः जब दूसरी सखियाँ आती हैं और उनको पता चलता है कि बच्चे का जन्म हुआ है, तो वे यशोदा को जगाती हैं कि उठो, उठी सखी सब मंगल गाई, जागु जसोदा तेरई बालक उपजयो कुंवर कन्हाई। कहती हैं, जागु जसोदा तेरे बालक उपज्यो कुंवर कन्हाई। इसी दिन की तुम्हें प्रतीक्षा थी। तुमने इतने सारे मनोरथ कर रखे थे कि बच्चे का जन्म होगा तब मैं इसको यह दान भेंट दूँगी, उसको वह दान भेंट दूँगी। अब वह सब निकालो। जो तू रच्यो सच्चो या दिन को, इस दिन के लिए जो कुछ बचा कर रखा था वह सब बांटो। यशोदा जी कहती हैं, हाँ हाँ दूँगी, मैं कंजूस थोड़े ही हूँ। तब हँसी कहत जसोदा ऐसा ही, इनके पिता को तो बुलावो। उनसे कहा, प्रगट भयो पूरब तप को फल।
पूर्व तप का फल अब प्रकट हुआ है। पुत्र का मुख देखने के लिए जल्दी से आइए। नंद बाबा आए। आए नंद हंसत तिही अवसर, आनंद उर न समाई। देखो, उनको ज़्यादा आयु के बाद बच्चा हुआ, इसीलिए इतना आनंद हो रहा है। बच्चे का सुख पाने के लिए नंद बाबा और यशोदा जी ने न जाने कितने देवी देवताओं की पूजा की, आराधना की, व्रत किया, तप किया। परिणाम स्वरूप अब उनके घर में भगवान प्रकट हुए हैं। नंद के घर आनंद भयो, जय कन्हैया लाल की, हाथी घोड़ा पाल की, जय कन्हैया लाल की। अब नंद बाबा के घर में भीड़ लग गई, क्योंकि वे गोकुल के राजा हैं, सबसे बड़े हैं, इनका बड़ा मकान है। कई लोग आ रहे हैं और जा रहे हैं, बड़ी भीड़ हो रही है। कोई उपहार लेकर आ रहे हैं तो कोई लेकर जा रहे हैं। नंदरानी किसी को कोई चीज़ तो किसी को कोई और चीज़ दे रही हैं। सूरदास जी ने एक पद में उसका बड़ा सुंदर वर्णन किया है। आज नंद के द्वार भीड़, एक आवत एक जात विदा है, एक मंदिर कई तीर। एक आ रहा है तो एक जा रहा है, सबने नए नए वस्त्र धारण किए हुए हैं। कोई केसर का तिलक लगाता है तो कोई चंदन का, लेकिन ये सब भी महल, जब महल से वापस जाते हैं तो खाली हाथ नहीं जाते। किसी को कपड़ा मिल रहा है तो किसी को अलंकार मिल रहा है, गहना आभूषण मिल रहा है, किसी के गले में फूलों की माला डली हुई है। एक निको तुलसी की माला, एक निको चंदन घसी नीर, सूरदास घनी श्याम सनेही, धन्य जसोदा पुण्य शरीर। किसी को तुलसी की माला मिली है, कोई एक बहुत जल्दबाजी करते हैं, एक को राखत दई धी। यशोदा जी कहती हैं, थोड़ा सा धीरज रखो, तुमको भी दर्शन होगा। वे सब चाहते हैं कि बच्चा उनके हाथ में आए। इतने सारे लोग और एक बच्चा कैसे हो सकता है बताओ। किन्हीं लोगों को ज़्यादा ही मन होता है बच्चे को गोद में लेने का। अब उसको कोई झूले में झुलाना चाहता है, कोई चूमना चाहता है, कोई उसको गले लगाना चाहता है। ऐसा श्यामल कोमल बालक रूपी ब्रह्म यहाँ पर आ गया है। सूरदास जी अपने सुंदर पद में कहती हैं, जसोदा हरि पालनई झुलावई, हल हल रावई दुल राई मलहावई, जोई सोई कछु गावई। यशोदा मैया उसको पालने में डालती हैं, झुलाती हैं। वहाँ दूसरे जो काम करने वाले लोग थे वे शोर मचा रहे थे तो उनको इशारा करती हैं, मेरा बच्चा सो रहा है, तुम जो भी काम करना है चुपचाप करो। निद्रा देवी को मनाती हैं, मेरे बच्चे को नींद आ रही है, तू आती क्यों नहीं है, वह अच्छी तरह से सो नहीं पा रहा है। ये भगवान भी बड़े चंचल स्वभाव के हैं, कभी आंख बंद कर लेते हैं जैसे नींद लग गई हो। माँ सोचती है नींद लग गई तो आंख खोल देते हैं, फिर होंठ फड़फड़ाते हैं। सोवत जानी मौन हुई कई रही, करी करी साइन बतावई।
जो सुख सारे देवताओं और मुनियों को भी दुर्लभ है, वही यहाँ नंद भामिनी के लिए अति सुलभ हो गया है। श्रीमद् भागवत में श्री सुखदेव जी कहते हैं, नंद बाबा का हृदय आनंद से भर गया। स्नान आदि करके वे पवित्र हो गए, अलंकार भी धारण कर लिए, स्वस्ति वाचन कराया, फिर पुत्र का जातकर्म संस्कार भी करवाया। ब्राह्मणों को वस्त्राभूषण तथा दो लाख गोएँ दान में दी, पितृ पूजा, देव पूजा भी कराई। तब तक सुंदर वस्त्राभूषणों से सुसज्जित होकर गोपियाँ भी वहाँ पहुँच गई। वे सब शिशु को देखती हैं, उसे आशीर्वाद देती हैं और सबको हल्दी, तेल व जल से सींचती हैं और मंगल गान करती हैं। नंद बाबा के महल में उल्लास का वातावरण छा गया। नंद बाबा ने गोपों को भी वस्त्र आदि तथा गौएँ दी। वे बड़े उदार हैं। सूत मागध आदि को भी यथेच्छ दान दिया। उन्होंने खजाने खोल दिए और कह दिया, जो जितना चाहे ले जाए। भगवान को आए पाँच छह दिन ही हुए होंगे जब नंद बाबा कंस का कर चुकाने के लिए मथुरा चल पड़े। नंद बाबा को अपने बच्चे की बड़ी फिक्र थी। उनको मालूम था कि मथुरा में रहने वाला कंस बड़ा दुष्ट है। इनका गोकुल भी मथुरा के राज्य में ही आता था। अतः हर साल कर चुकाना पड़ता था। बच्चे का जन्म हुआ है, बड़े आनंद उत्सव का समय है। नंद बाबा का मन छोड़कर जाने का नहीं करता, लेकिन वे कंस का स्वभाव जानते हैं। गोकुल में शांति रहे इसलिए नंद बाबा कर चुकाने के लिए मथुरा जाते हैं। वहाँ वसुदेव जी से भी उनका मिलन होता है। वसुदेव जी और उनका संभाषण बड़ा मधुर है। देखिए, जब एक दूसरे से मिलते हैं तो क्या और कैसे बात करनी चाहिए, इसे हम यहाँ सीख सकते हैं। वसुदेव जी अपने दुख की एक भी बात नंद बाबा से नहीं कहते। कहते हैं, नंद जी, मुझे पता लगा कि आपके यहाँ बच्चे का जन्म हुआ है। सुनकर मुझे बहुत खुशी हुई। आपकी खुशी में मैं आपके साथ हूँ। लेकिन देखो, उस समय नंद बाबा ने अपने सुख की कोई चर्चा नहीं की। वे वसुदेव जी के दुख की ही चर्चा करते हैं। कहते हैं, कंस कैसा दुष्ट है। विवाह होते ही आप दोनों को कारागृह में डाल दिया और आपके नवजात शिशुओं को मार डाला। वे अपने सुख की बातें नहीं सुनाते, बल्कि उनके दुख में अपनी सहानुभूति जताते हैं। और वसुदेव जी भी इनके आनंद में अपना आनंद दर्शाते हैं। इसको कहते हैं एक दूसरे से मिलना। वसुदेव जी का अंतःकरण बड़ा शुद्ध है। वे नंद बाबा से कहते हैं, आपने कर चुका दिया ना, यहाँ आपका काम हो गया, अब आप जल्दी से वापस जाइए। मुझे लगता है गोकुल में कुछ उत्पात होने वाला है। देखो, शुद्धांतःकरण के व्यक्ति को होने का पहले से ही आभास हो जाता है। गोकुल की ओर बढ़ते हुए नंद बाबा ने सोचा कि वसुदेव जी की वाणी वृथा नहीं हो सकती, इसीलिए वे आशंकित हो गए। लेकिन लेकिन तत्क्षण भगवान का स्मरण किया और रक्षा का भार उन्हीं को सौंप दिया।
पूतना मोक्ष। तब तक कंस की आज्ञा से शिशुओं को मारने वाली पूतना नामक क्रूर राक्षसी गोकुल में नंद बाबा के घर पहुँच गई थी। यह पूतना खेचरी है, आकाश में विचरण करने वाली है। पूतना शब्द का अर्थ है पूतना जो पूत नहीं है, पवित्र नहीं है, अपवित्र है। ध्यान रखना, ये भगवान श्री कृष्ण की लीलाएँ हैं। वैसे स्थूल दृष्टि से तो यही लगता है कि भगवान एक एक करके सारे असुरों को मारते चले जा रहे हैं, लेकिन भगवान की लीला का एक ही अर्थ नहीं होता। आध्यात्मिक दृष्टि से देखने पर उसके अनेक अर्थ प्रकट होते हैं। जरा सोचो, रामावतार में भी सबसे पहले भगवान ने ताड़का का वध किया, एक स्त्री का वध किया। यहाँ कृष्णावतार में भी सबसे पहले पूतना वध है। अवतार लेकर पहले स्त्री को मारते हैं। यह क्या बात हुई? यह पूतना अविद्या रूप है। देखो, हमारा सारा दुख अविद्या और अविद्या से उत्पन्न अनेक आसुरी वृत्तियों के कारण ही है। इन्हें हम एक एक करके देखते जाएँगे। पहले अविद्या, क्योंकि वह सबकी जननी है, सबका कारण है। इसी प्रकार ताड़का, अविद्या दुराशा रूप है। इसीलिए रामावतार में भी पहले ताड़का वध आता है। अविद्या रूपी पूतना गोकुल में आती है। वहाँ उसने देखा कि नंद बाबा के घर बड़ा उत्सव मनाया जा रहा है और वहाँ पर नीले रंग का एक छोटा सा बालक है। बालम प्रतिच्छन निजोरु तेजसम ददर्श तल्पे अग्निमिवाहितम भसी। उसका तेज छिपा हुआ है, मानो ऊपर राख हो और राख के अंदर कोई अंगारा धधक रहा हो, ऐसा वह बालक है। पुतना ने सोचा कि यहाँ सब लोगों का ध्यान इसी बच्चे में लगा हुआ है, मैं इस बच्चे को कैसे ले सकती हूँ। इसीलिए वह अत्यंत सुंदर मायावी स्त्री का रूप धारण करके वहाँ जाती है। और देखो कैसी है यह माया, जहाँ सारे लोग ब्रह्म को देख रहे थे, उनका भी ध्यान इस माया ने अपनी ओर आकर्षित कर लिया। उनको ऐसा लगा कि किसी बड़े घर की संभ्रात महीना महिला बनकर जैसे साक्षात लक्ष्मी जी चली आई हों। वह आते ही बड़ा प्यार जताते हुए कहने लगी कि कितना प्यारा बच्चा है, मैं इसको दूध पिलाना चाहती हूँ। वहाँ रोहिणी जी, यशोदा मैया आदि जो भी थे, वे सब इस पूतना के मायावी रूप से ऐसे मोहित तो हो गए कि सब देखते रह गए, किसी ने रोका नहीं उसे। उसने बच्चे को गोद में ले लिया और उसके मुँह में अपना स्तन दे दिया। विबुध्यताम बालकमारिकाग्रहम चराचरात्मा स निमीलिते क्षण। अब भगवान तो चराचर आत्मा, चराचर सृष्टि के आत्मा हैं। वे पहचान गए कि यह तो बाल कमारिका ग्रह बालकों को मारने वाली है।
उसे देखकर उन्होंने अपनी आँखें बंद कर ली। भगवान ने आँखें बंद कर ली, इस बात पर भक्त कवियों ने अनेक उत्प्रेक्षाएँ की हैं। श्री हरिसूरी जी ने भक्ति रसायन नामक एक ग्रंथ लिखा है। उन्होंने भी भगवान के नेत्र बंद करने के कई कारण बताए हैं। उन सब में से कुछ भावों को हम यहाँ देखेंगे। नंबर एक, भगवान ने आँखें बंद कर ली क्योंकि वे समझ गए थे कि पूतना अब उन्हें जहर पिलाने वाली हैं। किसी बच्चे को जब कड़वी जवाई पिलानी होती है तो वह आँखें बंद करके ही पीता है। भगवान ने सोचा कि पीना तो है ही, अब क्या करें, आँखें बंद करके पी लेते हैं। कड़वी चीज़ पीनी है, इसीलिए भगवान ने आँखें बंद कर ली। नंबर दो, भगवान ने सोचा क्या करें, इस अवतार में भी पहले स्त्री को ही मारना पड़ रहा है, यह भी बड़ा विचित्र ही काम है कभी कभी ऐसा काम भी करना पड़ता है तो अब आँखें बंद करके कर डालते हैं। ऐसा सोचकर भगवान ने आँखें बंद कर ली। नंबर तीन, इस जन्म में तो इसने कोई अच्छा काम नहीं किया है, देखें पूर्व जन्म में किया है क्या? ठीक वैसे ही जैसे प्रायः हम सब भी सोचते समय आँखें बंद कर लेते हैं, भगवान ने भी आँखें बंद कर ली। देखो समस्त ब्रह्मा। नंबर चार, देखो समस्त ब्रह्मांड और सारे जीव भगवान के देह के अंदर ही हैं। सभी जीवों को डर लगा कि यह दूध पिलाने के बहाने जहर पिलाएगी और यदि भगवान उसे पी लेंगे तो हम सबको बड़ी तकलीफ होगी, हम मर जाएँगे। भगवान आँखें बंद करके उनसे कह रहे हैं कि तुम चिंता मत करो, मुझे सबका ध्यान रहता है, मैं ही सबका रक्षक हूँ। इस प्रकार वे अंदर के प्राणियों को समझा रहे हैं। नंबर पाँच, आँखें चंद्र और सूर्य के प्रतीक हैं। सूर्य चंद्रमा भगवान की आँखें हैं। आँखों ने कहा, देखिए भगवान, इसने कोई अच्छा कर्म या उपासना नहीं की है, इसीलिए इसे हमारा मार्ग नहीं मिल सकता। इसे न तो पितृलोक की प्राप्ति हो सकती है, न ही देवलोक की प्राप्ति हो सकती है। इसीलिए दोनों ने अपने द्वार बंद कर लिए। इसीलिए भगवान की आँखें बंद हो गई। लेकिन भगवान कुछ देना चाहें तो उन्हें कोई रोक सकता है? उन्होंने पूतना जैसी राक्षसी को भी मोक्ष दे दिया। नंबर छः, भगवान ने यह सोचकर आँखें बंद कर ली कि यदि मेरी आँखें खुली रही तो दो बातें हो सकती हैं, या तो मैं इसे प्यार से देखूँगा या फिर क्रोध से। प्यार से देखूँगा तो यह शुद्ध हो जाएगी और क्रोध से देखूँगा तो यह जल जाएगी। दोनों ही परिस्थितियों में मुझे दूध पिलाने की इसकी जो इच्छा है वह अपूर्ण रह जाएगी। भगवान ने कहा, चलो आँखें बंद कर लेते हैं। देखो निमीलितेक्षण के कितने अर्थ हो सकते हैं। तस्मिन् स्तनम दुर्जर वीर्यमुल्बणम घोराकमादाय शिशोर्ददावथ गाढ़ं कराभ्याम भगवान प्रपीड़य तत् प्राणैः समम रोष समन्वितो पिबत। पूतना ने अपने स्तन पर हलाहल जहर लगा रखा था। अब जब उसने भगवान के मुँह में अपना स्तन दे दिया तो वे क्रोध करके उसके स्तन को अपने हाथों से पकड़कर दबाने लगे और दूध के साथ साथ उसके प्राणों को भी पीने लगे। तब वह पूतना व्याकुल होकर चिल्लाने लगी कि बस अब छोड़ दो छोड़ दो। भगवान कहते हैं, मैं जिसे पकड़ता हूँ उसे छोड़ता नहीं। उसकी चिल्लाहट बड़ी भयंकर हो गई और अंततः जब वह उस पीड़ा को सहन नहीं कर सकी, तब उसका भयंकर राक्षस रूप प्रकट हो गया। उसके प्राण निकल गए। उसका शरीर एक विशाल पर्वत के समान था और नथुने गुफाओं के जैसे थे। राक्षसी के उस विशाल देह को देखकर सारे व्रजवासी बहुत घबरा गए। तब गोपियाँ देखती क्या हैं कि छोटे से भगवान उसके शरीर पर आराम से खेल रही हैं। यशोदा मैया जल्दी से बालक को उठाकर गले से लगाती हैं और कहती हैं, बेटा तो ठीक तो है ना, तुझे कुछ हुआ तो नहीं। बच्चे का अंग प्रत्यंग देखती हैं। फिर गोपियाँ, रोहिणी आदि सब मिलकर गाय की पूंछ घुमाना, गोमूत्र से स्नान कराना आदि से शुद्धि करके फिर भगवान के भिन्न भिन्न नामों से श्री कृष्ण के एक एक अंग की रक्षा के लिए प्रार्थना करने लगी। इंद्रियाणि ऋषिकेशः प्राणान प्राणान नारायणो अवतु श्वेतद्वीपपतिश्चित्तं मनोयोगेश्वरो अवतु। जैसे भगवान ऋषिकेश इंद्रियों की रक्षा करें, नारायण भगवान प्राणों की रक्षा करें इत्यादि। तब तक नंद बाबा आदि मथुरा से लौट आए। पूतना के मृत शरीर को देखकर उनको भी आश्चर्य हुआ। उसके बाद गोपों ने पूतना की देह को वहाँ से हटाया। वह स्थान गोबर से लीपा गया और मंत्र सहित तीर्थ का जल छिड़क कर उसकी शुद्धि की गई। फिर गोपों ने पूतना के शरीर के टुकड़े टुकड़े करके उसे जला दिया। तब उसके देह से सुगंध निकली, क्योंकि भगवान ने उसका दूध पिया था। उसके सारे पाप उसी समय नष्ट हो गए थे। श्री शुकदेव जी कहते हैं, जिंघासयापि हरये स्तनम दत्वाप सदगतिम। अरे, वह राक्षसी तो भगवान को जहर पिलाने के लिए आई थी। फिर भी चूँकि उसने कृष्ण के मुख में अपना स्तन दे दिया था, भगवान ने माँ को प्राप्त होने वाली गति उसको दे दी। किम पुनः श्रद्धया भक्तया कृष्णाय परमात्मने। या तु धान्यपि सा स्वर्गम स्वर्गम वाप जननी गतिम कृष्ण भुङ्क्त स्तनक्षीराः किमु गावो न मातुरः।
सोचो, जो जहर पिलाने के लिए आई उसको माँ की गति दे दी तो यशोदा मैया के लिए क्या करोगे, जिन्होंने अपने स्तन का शुद्ध दूध पिलाया? उन गायों को क्या दोगे जो मारने के लिए आता है, उसको भगवान तार देते हैं। तो जो प्यार करते हैं उनके लिए क्या नहीं करेंगे? भगवान उनके सेवक बन जाते हैं, गुलाम बन जाते हैं। बोलते हैं, तुम मुझे कुछ काम बताओ। इसीलिए सुखदेव जी ने एक बहुत अच्छी बात कही है, तस्मात् केनाप्युपायेन मन कृष्णे निवेशयेत। किसी भी प्रकार से, विशेष रूप से प्यार से अपने मन को भगवान में लगा दो। अब नंद बाबा तथा उनके साथ मथुरा से लौटे हुए गोपों को जब सारी घटना का पता चला तो वे सब आश्चर्यचकित रह गए। नंद बाबा ने सोचा, वसुदेव जी ने तो पहले ही बता दिया था, उनको पहले ही आभास हो गया था। वे कहते हैं, मेरा बेटा तो सकुशल है ना। वे उसे गोद में उठा लेते हैं और उसके सिर को सूंघते हैं, उसको चूमने लगते हैं। बड़ी आयु में प्राप्त बच्चा है, अतः बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। सुखदेव जी कहते हैं, पूतना मोक्ष नामक भगवान की इस बाल लीला के श्रवण से निश्चय ही भगवत प्रेम प्राप्त हो जाता है। शकटासुर का उद्धार। आगे वर्णन आता है कि जिस दिन भगवान ने करवट बदली, वही उनके जन्म नक्षत्र का भी दिन था। महापुरुषों के अनुसार जब भगवान तीन मास के हो गए थे, इसी बात का उत्सव मनाया जा रहा था। बहुत भीड़ हो रही थी। यशोदा मैया ने भगवान का अपने पुत्र का अभिषेक किया। ब्राह्मण लोग मंत्र पढ़ रहे थे। सब कार्य ठीक प्रकार से संपन्न हो गया। मैया ने ब्राह्मणों को बहुत सारा धन दिया, उनके मनचाही वस्तुएँ भी दी। फिर जब उन्होंने देखा कि उनके बालक को नींद आ रही है तो उन्होंने उसे सुला दिया। प्रायः देखने में आता है कि गाँव में बैलगाड़ी के बैलों को एक ओर बाँध देते हैं और छकड़ा नीचे रख देते हैं। गाँव वाले या तो अपनी झोली लटकाकर उसमें बच्चे को डाल देते हैं या फिर छकड़े के नीचे कुछ बिछौना बिछाकर बच्चे को उस पर सुला देते हैं। यशोदा मैया ने भी यही किया, छकड़े के नीचे बच्चे को सुला दिया। छकड़े के ऊपर दूध, दही आदि सामान रखा हुआ था। कहा जाता है कि हिरण्याक्ष दैत्य का एक पुत्र था जो लोमश ऋषि के शाप के कारण शरीर विहीन हो गया था। अब वह अशरीरी शकटासुर जाकर छकड़े में बैठ गया। थोड़ी देर बाद छोटे से भगवान को भूख लगाई तो उनकी नींद टूट गई और वे रोने लगे। यशोदा जी अतिथियों के सत्कार में लगी हुई थी, इसीलिए उन्होंने सुना नहीं। अब यह देखकर भगवान को गुस्सा आ गया। क्रोध करके बच्चा जैसे पैर ऊँचे ऊँचे फेंकता है, वैसे ही भगवान ने भी किया। छोटे से बालक का पैर पता नहीं छकड़े को कैसे लग गया, वह छकड़ा उलट गया। सारा दूध दही जो उस पर रखा गया था सब उलटकर नष्ट हो गया। अब धूम धड़ाम करके गिरने की आवाज़ें हुई तो सब लोग चौंक कर देखने लगे कि क्या हुआ। उन सबको आश्चर्य हुआ कि यह छकड़ा उलट कैसे गया। वहाँ कुछ छोटे छोटे बच्चे थे जो सदा श्री कृष्ण के साथ रहते थे, क्योंकि बच्चे हमेशा बच्चों के साथ रहते हैं।
वे कहते हैं, यह बालक रो रहा था, रोते रोते इसने पैर ऊपर किया और छकड़े को उल्टा दिया। बड़े लोगों को छोटों पर जल्दी से विश्वास नहीं होता, क्योंकि बड़े लोग तर्कवादी होते हैं। उनको लगा कि ऐसा कैसे हो सकता है, यह छोटा सा बालक है और इसके छोटे छोटे पैर हैं, ये इतना ऊपर छकड़े तक कैसे गए? बच्चे कहते हैं, हमने अपनी आँखों से देखा है, इसी बच्चे ने पैर मारा। तो बड़ों ने कहा कि उसमें इतनी ताकत कैसे आ गई कि पूरी गाड़ी को उलट दे। उनको विश्वास नहीं हुआ। अब नहीं हुआ तो नहीं हुआ। ये बड़े लोग अपने को कुछ ज़्यादा ही बुद्धिमान समझते हैं। पहले अविद्या को मारा, अविद्या के बाद आता है जड़वाद। देखो, बैलगाड़ी जड़ है, उस पर रखा गया दूध, दही आदि खाने पीने का सामान भी जड़ है। उसके नीचे सुला दिए गए थे भगवान, वे तो चेतन ब्रह्म हैं। क्या हम लोग भी यही नहीं करते रहते हैं? जड़ वस्तु को ऊँचा स्थान देते हैं और चेतन को नीचे कर देते हैं। किसी वस्तु, किसी व्यक्ति की कीमत किससे लगाई जाती है? उसके पैसे से, उसके भोग से, परिवार से। उसको इसी बात से नापते रहते हैं कि उसके पास पैसा कितना है, उसकी पूंजी कितनी है। इसमें वह व्यक्ति जो चेतन है, वह तो हो गया गौण, उसे तो हमने नीचा कर दिया और जड़ चीज़ को ही महत्व देकर उसे ऊँचा कर दिया। जैसे उस व्यक्ति का अस्तित्व माने कोई माने ही नहीं रखता हो। जरा सोचो, जगत में ऐसा होता है कि नहीं? भगवान को यह बात अच्छी नहीं लगती। वे तो जड़वाद को समूल उखाड़ फेंकने के लिए ही आए थे। मानो वे कह रहे हों कि मैं चेतन ब्रह्म यहाँ आया हूँ, मुझे नीचे रखते हो, इसीलिए भगवान ने गाड़ी को उलट दिया। शकटासुर भंजन हो गया। इसी प्रकार हमारे अंतःकरण में भी जब भगवान का आविर्भाव होता है तो अविद्या का नाश होता है और जड़ वस्तु का प्रभाव भी मिट जाता है। तृणाव्रत का उद्धार। इस प्रसंग के बाद एक दिन की बात है, यशोदा मैया दूध पिलाने के बाद भगवान को अपनी गोद में लेकर दुलार रही थी। गरिमाणम शिशोर्वोढ़ुम न से हे गिरिकूटवत, न जाने क्यों वे अत्यधिक भारी होने लगे। यशोदा को समझ में नहीं आया कि यह छोटा सा बालक बालक इतना वजनी क्यों होता जा रहा है। जब वह भार उनसे सहन नहीं हुआ तो उन्होंने श्री कृष्ण को जमीन पर बैठा दिया। इतने में कंस के द्वारा भेजा गया उसका सेवक बवंडर का रूप धारण करके वहाँ आ गया। जब आंधी आती है तो सारे पत्ते धूल आदि गोल गोल घूमते रहते हैं। कभी आपने देखा है कि आंधी आती है तो कैसे भंवर सा बन जाता है? यह जो दूसरा असुर आया उसका नाम था तृणावर्त तृणावर्त। देखो, भगवान अब उसको भी मुक्ति देना चाहते हैं। यहाँ आपको एक बात बता देते हैं, यह जो भगवान की असुरों को मारने की लीला है, यह कोई बहुत शूरवीरता की अथवा ऐश्वर्य लीला नहीं है, यह तो माधुर्य लीला है। असुरों को मारने में भगवान का क्या कोई शौर्य हो सकता है? एक पांव लगते ही शकटासुर मिट गया, दूध पिया तो पूतना खत्म हो गई। यह क्या कोई ऐश्वर्य है? यह तो माधुर्य की ही कथा है, करुणा की कथा है, शूरता की कथा नहीं है।
तृणावर्त वहाँ आया और झूं करते हुए छोटे से बच्चे रूपी भगवान को उड़ाकर आकाश में ले गया। जब आकाश में गई तो भगवान ने पकड़ लिया उसके गले को और पकड़कर ज़ोर से दबाने लगे। वैसे भी वह अपने से भी भारी भगवान के भार को सह नहीं पा रहा था, धीमा पड़ गया था। ऐसे अद्भुत बालक से वह अपने आप को छुड़ा नहीं सका। भगवान की यह एक विशेषता है, वे जिसे पकड़ते हैं उसे छोड़ते नहीं। अरे कितनी अच्छी बात है। इसीलिए भगवान से कहो कि आप मुझे पकड़ लीजिए किसी भी प्रकार से। भगवान ने उसके गले को इतनी जोर से दबाया कि उसके प्राण निकल गए और वह धड़ाम से नीचे गिर पड़ा। उधर आंधी के कारण किसी को कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। तब अपने बच्चे को वहां न देखकर यशोदा मैया घबरा गई, व्याकुल हो गई। सबकी आंखों में वैसे ही धूल छाई हुई थी। जब थोड़ी धूल छट गई, सारा वातावरण शांत हुआ, तब सब लोग देखते क्या हैं कि धड़ाम से कुछ गिरा। उन सबने पास जाकर देखा तो एक असुर पड़ा था वहां पर और छोटे से कृष्ण उसके गले में लटके हुए खेल रहे थे। सब लोग कहते हैं बच गया, देखो यशोदा मैया। और सारे गांव वाले यही सोचते हैं कि हम सब भगवान की बड़ी प्रार्थना करते रहते हैं, जप तप पूजा अभिषेक करते हैं, इसीलिए यह बच्चा हर बार बच जाता है। अब यशोदा मैया उसको प्यार करने लगी, उसका माथा सूंघने लगी और जल्दी से दूध पिलाने लगी। देखो यह तृणावर्त कौन है? तृणावर्त कामना का प्रतीक है। जीवन में अविद्या हो, जड़वाद हो तो तृणावर्त आ ही जाता है। आंखों में धूल भर जाती है, अर्थात चित्त में विक्षेप, भ्रम छा जाते हैं। तृणावर्त उद्धार का तात्पर्य यही है कि साधक को काम वासना पर विजय प्राप्त कर लेना चाहिए। एक दिन की बात है, यशोदा मैया बालकृष्ण को दूध पिला रही थी। जब उन्होंने देखा कि भगवान दूध पीते ही जा रहे हैं तो उन्हें लगा कि कहीं ज़्यादा पी लिया तो अपच हो जाएगा, इसीलिए दूध पीना छुड़ाने के लिए मैया उन्हें दुलारती हैं, उनके मुस्कुराते हुए मुख को चूमती हैं। भगवान माँ की तरफ देखते हैं, माँ भी उनकी तरफ देखती हैं। तब जो ही भगवान ने जम्हाई लेते हुए मुंह खोला तो मैया ने देखा कि सूर्य, चंद्र, आकाश आदि पंच महाभूत, अंतरिक्ष, दिशाएं, समुद्र, पर्वत, नदियां, सारे प्राणी आदि सारा का सारा विश्व वहां स्थित है। खम रो, खम रोदसी ज्योतिरनिकमाशः सूर्येन्दु वहिष्वस्वनाम्बुधीश्चं धीश्च सा वीक्ष्य विश्वं सहसा राजन संजात वेपथुः सम्मील्य मृगशावाक्षि नेत्रे आसीत सुविस्मिता। भयभीत होकर माया ने अन, मा, मैया ने अनायास आंखें बंद कर ली। उस समय उन्हें पुनः आंखें खोलने का साहस नहीं हो रहा था। पता नहीं फिर क्या दिखाई दे, लेकिन आंखें खोलकर देखा तो अपने पुत्र को पहले की ही तरह मुस्कुराता हुआ पाया। मैया ने सोचा, मेरी आयु ज़्यादा हो गई है, इसीलिए मुझे ऐसे ही कुछ भ्रम हो जाता होगा। चलो ठीक है, मेरा बच्चा तो ठीक है। यहाँ भगवान यह दर्शाते हैं कि यशोदा जी तो पूरे विश्व को दूध पिला रही थी।
नामकरण संस्कार। सुखदेव जी आगे कहते हैं, यदुवंश के पुरोहित थे महर्षि गर्ग। यस वसुदेव जी गर्ग महर्षि से कहते हैं, भगवान, मेरे बच्चे का जन्म तो हुआ, लेकिन अब तक उसका कोई संस्कार नहीं हुआ है, नामकरण संस्कार भी नहीं हुआ है। इसीलिए आप गोकुल में जाकर नंद के घर में जो बच्चा है, उसका और उसके बड़े भाई का नामकरण कीजिए। तब गर्ग महर्षि गोकुल में आते हैं, नंद बाबा उनका स्वागत करते हैं, फिर उनसे अनुरोध करते हैं कि आप इन दोनों बालकों का नाम संस्कार, नामकरण संस्कार कीजिए। <clears throat> गर्ग महर्षि कहते हैं कि देखो, बात यह है कि मैं यदुवंशी आचार्य हूँ। यदि मैं तुम्हारे बच्चे का नामकरण करूँ तो सारे लोग समझ जाएँगे कि यह देवकी का पुत्र है। कंस को भी पता चल जाएगा और फिर वह इसे मार दे तो बड़ा अनर्थ हो जाएगा, सबको बड़ा कष्ट होगा। नंद बाबा ने कहा, और तो और मेरे स्वजनों को भी पता नहीं चलेगा। आप यहाँ गौशाला में ही इस कार्य को पूरा कर दीजिए। गर्गाचार्य तो आए ही थे उस कार्य के लिए। उन्होंने एकांत में चुपचाप संस्कार कर दिया। गर्ग महर्षि कहते हैं, यह बड़ा लड़का बड़ा बलशाली है, अपने गुणों से यह सबको आनंदित करेगा, इसीलिए इसका नाम होगा बलराम। सबका मेल कराने के कारण इसका नाम संकर्षण भी होगा। और यह जो छोटा है, यह सबको अपनी ओर आकर्षित करेगा। पूर्व पूर्व के युगों में यह श्वेत, लाल तथा पीले वर्ण का था। अब यहाँ पर कृष्ण काले वर्ण का बनकर आया है, अतः इसका नाम कृष्ण होगा। नंबर एक, कृष्ण शब्द का एक अर्थ होता है खींचने वाला, कर्षणात् कृष्ण। सबके मन को जो अपनी ओर खींच लेता है, आकर्षित कर लेता है, उसे कहते हैं कृष्ण। नंबर दो, कृष्ण का दूसरा अर्थ होता है काला। जो काला होता है वह दिखाई नहीं देता है, छिपा रहता है, उसे पहचानना बड़ा कठिन काम होता है। तीसरी बात यह है कि कृष्ण का अर्थ नीलवर्ण भी होता है। नीला रंग अनंत का रंग है। श्री कृष्ण छोटे भले ही दिखाई देते हों, परंतु हैं अनंत स्वरूप, इसीलिए नीले हैं, कृष्ण हैं। और नंबर चार, चौथी बात यह है कि कृष्ण में एक कृष्ण है और दूसरा न है। कृष्ण का अर्थ होता है सत्ता और न का अर्थ होता है आनंद। सदानंद स्वरूप जो है उसका नाम कृष्ण है। नामकरण करके गर्ग महर्षि वहां से चले जाते हैं। श्री कृष्ण की बाल लीला। सुखदेव जी कहते हैं, कुछ ही दिनों में बलराम जी तथा श्री कृष्ण पहले तो घुटनों के बल और उसके बाद खड़े होकर चलने लगे। ब्रजवासियों को, गोपियों को आनंदित करते हुए तरह तरह के खेल करने लगे।
ये गोपियों के घरों में जाते हैं और बड़ा उत्पात मचाते हैं। वत्सान मुंचन कश्चिद समये क्रोश संजात हासः। कहीं असमय पर बछड़ों को छोड़ देते हैं और गोपियाँ डांटती हैं तो हंसने लगते हैं, ताली बजाते हैं कि देखो हमने इनको कैसे मूर्ख बनाया। कहीं चुपचाप अंदर जाकर दूध और दही पीते हैं, कहीं मटका तोड़ डालते हैं, कहीं दूध दही लेकर मरकटों को खिलाते हैं। इनका यह एक खेल था। ये सारे इनके रामावतार के मित्र थे। कृष्णचंद्र भगवान मक्खन चुका चुरा चुरा कर वानरों को खूब खिलाते रहते हैं। मैं आपको सच बात बता रहा हूँ, मक्खन चुरा कर उन्होंने स्वयं बहुत कम खाया है, ज़्यादा उसे लुटाया ही है। अब ये गोपियाँ बार बार यशोदा जी के पास जाकर शिकायत करती हैं, लेकिन शिकायत भी प्यार से करती हैं। वे स्वयं चाहती थी कि श्री कृष्ण उनके घर आएं, वहाँ से कुछ लें और खाएं। बात ऐसी है कि यदि हम स्वयं बच्चे को दें और वह खाए तो उसमें उतना आनंद नहीं आता है, लेकिन बच्चा चुपचाप आए और इधर उधर देखे कि मुझे कोई देख तो नहीं रहा है, उस समय उसकी आंखों में जो भय, जो चंचलता दिखती है, वह बड़ी आनंददायक होती है। इसीलिए वे जानबूझकर ऐसी ऐसी चीज़ें रखती थी जिन्हें भगवान आकर खाएं। अब देखो, लोग भगवान को चोर कहते हैं, माखन चोर कहते हैं। अरे चोर कौन है? हम पहले भी देख चुके हैं, पूरी दुनिया उनकी है, वे किसके चोर? चोर तो वास्तव में हम हैं। हमने उनका सब ले लिया और ज़बरदस्ती मेरा है मेरा है कर रहे हैं। यह माखन चोरी क्या है? माखन चोरी के भी दो एक अर्थ विशेष हैं। नंबर एक, देखो मक्खन क्या होता है? दूध का सार है, तो भगवान सारग्राही हैं, वे मक्खन ले लेते हैं। माने आपने जो कर्म किए हों, छोटे या बड़े, वे उनको नहीं देखते, उनमें जो सार है उसको ले लेते हैं। गोपियों ने बड़े भाव से मक्खन बनाया है, भगवान उस भाव को ग्रहण करते हैं। भगवान हमारे शुद्ध भाव को, प्रेम को, भक्ति को ग्रहण करते हैं। दूसरी बात यह है कि देखो, गाय का दूध दुहा, उसको गर्म किया, दही बनाया, बिलोया, उसमें से मक्खन निकाला। उसके बाद गोपियाँ क्या करती थी? उसे रख देती थी। इतना सब कर्म किया और उसे रख दिया, देने को तैयार नहीं है। इसी प्रकार हम भी बहुत सारे कर्म करते हैं, फिर कर्म फल का भोग करते हैं। तब कर्म तथा भोग की जो वासनाएं होती हैं उन्हें हम इकट्ठा करके जाते हैं। इतना सारा कर्म करने के बाद अंत में क्या लाभ होता है? वासनाओं का संग्रह, बस यही लाभ होता है। हम उन्हें त्यागने के लिए यानी मक्खन देने के लिए तैयार नहीं होते। भगवान कहते हैं, यह सब जो तुमने संग्रह करके रखा है वासनाएं, वह मुझे दे दो, अन्यथा मैं स्वयं ले जाऊंगा।
ऐसे भगवान से आप प्यार नहीं करोगे तो और किससे करोगे? किसी स्त्री से, किसी पुरुष से, कुत्ते से या बिल्ली से लोग कैसे मूढ़ हो गए हैं? जो भगवान स्वयं अपने हाथ से हमारी वासनाओं को उड़ाकर ले जाते हैं, हमें मुक्त करते हैं, उनको माखन चोर बोलते हैं। अरे वे तो आपको मुक्त कर रहे हैं। इस प्रकार माखन चोरी का एक अर्थ तो यह है कि भगवान भाव को ग्रहण करने वाले हैं। दूसरा अर्थ, वे हमें हमारी समस्त वासनाओं से मुक्त कर देते हैं। तीसरा अर्थ है, वे कोई दूध दही थोड़े ही चुराते हैं, वे तो लोगों के मन को चुरा कर ले जाने वाले भगवान हैं। सभी गोपियों को लगता था कि भगवान हमारे घर में आए और चोरी करके माखन ले जाएँ। भगवान उन्हीं की इच्छा पूरी कर रहे थे। ये यथा माम प्रपद्यन्ते तांस तथैव भजाम्यहम्। <clears throat> भगवान ने गीता जी में कह रखा है कि जो जिस भाव से मुझे भजता है, उसे मैं उसी रूप में प्राप्त होता हूँ। एक और बात यह है कि भगवान श्री कृष्ण ने गोकुल में एक चोर मंडली बनाई थी। वे उसके नेता थे। उस चोर मंडली में कौन कौन थे? गोकुल में जितने घर थे, उनमें से हर एक घर का एक एक प्रतिनिधि था। प्रत्येक घर का एक एक बच्चा उनकी चोर मंडली में था। अब बताओ, जिस घर में चोरी करने जा रहे हैं, उस घर का बच्चा भी साथ में हो तो फिर वह चोरी कहाँ हुई? सोचो। वे सब सार योजना बनाते थे, तब कोई कहता था, आज हमारे घर चलो। इस प्रकार वे सब जाते थे। लेकिन ये सारी गोपियाँ जाकर यशोदा मैया से झूठ मूठ में शिकायत करती थी। वास्तव में उसके बहाने भगवान को देखने जाती थी। वे सोचती थी कि जब हम शिकायत करेंगी तो यशोदा जी उन्हें डांटेंगी, तब वे डरते हुए कैसे खड़े होते हैं, वह सब हम देखेंगी। इसीलिए वे वहाँ जाती थी। ऐसे ये भगवान हैं। भगवान को दूध उतना अच्छा नहीं लगता था, उनको मक्खन बहुत अच्छा लगता था, लेकिन यशोदा मैया उन्हें दूध पीने के लिए कहती रहती थी। आजकल के बच्चों को भी दूध अच्छा नहीं लगता है। तो किसी दिन जब माँ ने कहा, बेटा तो दूध पी ले, तो श्री कृष्ण कहते हैं, क्यों पीऊँ? माँ कहती है, दूध पिएगा तो तेरी चोटी बढ़ेगी, तेरी चोटी छोटी है ना, वह नागिन जैसी बढ़ जाएगी। अब चोटी बढ़ाने के लिए भगवान दूध पीने लगे, लेकिन रोज देखते हैं पर वह बढ़ती ही नहीं। अब बात यह है कि वे दूध पीना छोड़ना चाहते थे, तो उन्होंने बहाना किया कि आपने कहा था कि दूध पीने से चोटी बढ़ेगी, लेकिन वह ज़्यादा बढ़ती तो है नहीं, इसीलिए मैं दूध नहीं पीऊँगा। भगवान मैया से कहते हैं, मैया कब ही बढ़ाई गई चोटी, कितनी बार मोहि दूध पियत भई, यह अजहू है छोटी। कितने समय से मैं दूध पीता जा रहा हूँ, लेकिन यह छोटी चोट, यह चोटी छोटी की छोटी ही है, बढ़ती ही नहीं। कांचो दूध पियावत पची पची, देती न माखन रोटी। दूध पीते पीते मैं थक गया हूँ, मैं जो माखन रोटी माँगता हूँ वह देती नहीं हो। ऐसे भावों से भरा यह सूरदास जी का सुंदर पद है।
मृदक्षण लीला। एक दिन माखन खाने के बाद भगवान ने मिट्टी खा ली। वे मिट्टी में बहुत लोटपोट तो होते ही थे, आज उन्होंने मिट्टी खा भी ली। उनके साथी संगी जो ग्वाल बाल थे, उन्होंने जाकर मैया से कह दिया। अब मैया ने डरे हुए श्री कृष्ण का हाथ पकड़ लिया और डांट कर कहती हैं, भवान, यानी आप, आपने मिट्टी क्यों खाई? तूने मिट्टी क्यों खाई? ऐसा नहीं कहती। छोटे बच्चे को आप कहती हैं। घरों में जब बड़े नाराज़ होते हैं तो छोटों को ऐसे ही संबोधित करते हैं। भगवान ने कहा, नाहम भक्षितवान अम्ब, मैं, माँ, मैंने मिट्टी नहीं खाई। माँ ने कहा, तेरे सारे सखा कह रहे हैं। इतना ही नहीं, तेरा बड़ा भाई बलराम भी यही कह रहा है। तू भगवान कहते हैं, सर्वे मिथ्याभिशंसिनः, सब झूठ बोलते हैं। मैंने कहा मिट्टी खाई? माँ ने कहा, सब झूठे हैं, बस तू ही एक सच्चा है यहाँ पर। यदि सत्य गिरस्तरही समक्षम पश्य मे मुखम। भगवान कहते हैं, यदि तुमको ऐसा लगता है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ तो स्वयं देख लो। प्रत्यक्ष से बढ़कर क्या प्रमाण होता है? कोई देखी हुई बात बोलता है और कोई सुनी हुई बात बोलता है तो देखी हुई बात पर ही विश्वास किया जाता है। माँ ने कहा, यदि ऐसा है तो मुँह खोल कर दिखा। तब भगवान ने मुँह खोल दिया तो माँ को वहाँ आकाश आदि पंच महाभूत दिशाएँ, सूर्य, चंद्र, ग्रह, नक्षत्र, ज्योतिर्मंडल, पंचतन मात्रा, जीव, उनके कर्म, स्वभाव आदि सारा विचित्र संसार, व्रजभूमि सहित सारा ब्रह्मांड दिखने लगा। मैया ने वहाँ व्रजभूमि में स्वयं को भी देखा। पूर्व में जब मैया ने अपने बालक के मुँह में सारा विश्व देखा तो आँखें बंद कर ली थी। अब की बार उन्होंने आँखें बंद नहीं की, वे सोचने लगी, चिंतन करने लगी, किम स्वप्न एतद्भुत <clears throat> किम स्वत एतदुत देव माया, किम वा मदीयोवत बुद्धि मोह। क्या यह स्वप्न है या भगवान की माया है? कहीं मेरी बुद्धि या भ्रम या फिर मेरे बालक को कोई योग सिद्धि तो नहीं है? इस प्रकार वे इस प्रकार विचार करने लगी तो भगवान को लगा कि यह ठीक नहीं है, क्योंकि जब कोई माया के बारे में विचार करता है तो माया गायब हो जाती है। मैया इसी प्रकार विचार करती रही तो मेरे स्वरूप को समझ जाएगी और समझ गई तो बाल लीला कैसे होगी, तब वे मुझे पूजने लगेंगी। वैष्णवीं व्यतनोन्मायाम पुत्र स्नेहमयीम विभुः। इसीलिए भगवान ने पुत्र स्नेहमयी अपनी वैष्णवी माया का विस्तार कर दिया। देखो, हम पहले देख चुके हैं कि भगवान की माया दो प्रकार की होती है।
एक तो अपने भक्तों को मोहित करने वाली स्वजन मोहिनी और दूसरी अभक्तों को मोहित करने वाली विमुख जन मोहिनी। यहाँ भगवान चाहते हैं माँ का पुत्र प्रेम बढ़े, जिससे कि उनकी लीला सुगम हो। परंतु यशोदा जी भगवान को पहचानने लगी थी, दृश्य गायब हो गया था, इसीलिए भगवान ने माया बढ़ा दी। इसका अर्थ यह हुआ कि आप आँख खोलकर माया का विचार करने लग जाएँगे तो सब कुछ गायब हो जाएगा। तो यहाँ भगवान ने माया को बढ़ा दिया। यशोदा मैया सब भूल गई और अपने बालक को गोद में उठाकर प्यार करने लगी। देखो, भगवान ने मिट्टी क्यों खाई? पहले हमने देखा भगवान ने आँखें बंद क्यों की, अब मिट्टी क्यों खाई, इस पर विचार करेंगे। इतना तो प्रायः सभी जानते हैं कि बर्तन में दूध या मक्खन रखते हैं तो बाद में उसे मिट्टी से साफ करना पड़ता है। यह कार्य भगवान रोज देखते थे। बोले, मैंने पहले माखन खाया है और अब मुंह को साफ करने के लिए मिट्टी खा लेता हूँ। ऐसा सोचकर भगवान ने मिट्टी खा ली। दूसरी बात यह है कि मिट्टी को रज भी कहते हैं। रज का अर्थ वैसे तो धूल होता है, लेकिन रज का दूसरा अर्थ रजोगुण भी होता है। भगवान कहते हैं, मैं तो सत्वगुणी हूँ, लेकिन अब मुझे असुरों को मारने का काम करना है। शांत रहकर सत्वगुण में स्थिर रह होकर मारने का काम नहीं हो सकता। आगे मुझे मारने का काम करना है, इसीलिए मैं धूल खाकर रजोगुण को बढ़ा लेता हूँ। देखो, हम सबको सत्वगुण बढ़ाने की ज़रूरत होती है, परंतु भगवान को रजोगुण बढ़ाने की ज़रूरत है, क्योंकि उनको क्रिया बढ़ानी है, इसीलिए उन्होंने मिट्टी खाई। भगवान ने सोचा, मेरे चरणों की धूली की सब लोग तारीफ करते हैं, कहते हैं यह व्रज की भूमि है, भगवान इस पर नंगे पैर चले हैं, अतः यह उनके चरणों की धूली है। अब यह मुझे कैसे मिले, इसका स्वाद कैसा है, मैं देखूं तो सही। इस प्रकार तीसरी बात यह हुई कि सब लोग प्रशंसा करते हैं, इसीलिए स्वयं उसका स्वाद चखने के लिए भगवान ने मिट्टी खाई। या फिर भगवान के पेट में सारा ब्रह्मांड है, सारे जीव भी वही हैं, वे सभी जीव सोचते हैं यह ब्रज की धूल वहाँ के लोगों को तो मिल रही है, परंतु हमको कैसे मिलेगी। भगवान ने कहा, ऐसी बात है तो मैं थोड़ी सी खा लेता हूँ, तुम सबको मिल जाएगी। सबको खिलाने के लिए भगवान ने थोड़ी सी खा ली। पृथ्वी का एक नाम है क्षमा। भगवान को लगा अब बड़ा होकर मुझे इन बाल गोपालों के साथ बाल लीला करनी है, हम सब खेला करेंगे, उनको तो पता नहीं रहेगा कि मैं कौन हूँ, इसीलिए मेरे बड़प्पन का ध्यान भी नहीं रहेगा। मुझे कोई मारेगा, पीटेगा, गाली भी देगा, मेरे प्रति अपराध भी कर सकता है, तब मुझे उनको क्षमा करना आना चाहिए। ये सारे लोग मेरे साथ जैसा भी व्यवहार करें, उन्हें क्षमा करने की शक्ति मुझमें होनी चाहिए। इसीलिए पृथ्वी का थोड़ा सा अंश खाकर मैं क्षमा गुण को धारण करूंगा, जिससे कि कोई जब कुछ अनुचित करे तो उन्हें क्षमा कर सकूंगा। इसीलिए भगवान सबको क्षमा करते रहते हैं।
या फिर छोटे बच्चे मिट्टी खाते रहते हैं, बस बात खत्म हो गई। इतने कारण मीमांसा करने की क्या ज़रूरत है? क्यों खाई? उनका मन हुआ तो खा लिया। तुम कौन होते हो मना करने वाले? सीधी सी बात है कि यह लीला बाल सुलभ है। सब बच्चे मिट्टी खाते हैं। भगवान ने कहा, सब बच्चे खाते हैं तो मैं क्यों नहीं खाऊं? तो उन्होंने भी खा ली। इसमें ज़्यादा तर्क वितर्क करने की ज़रूरत नहीं है। देखो, यहाँ जो बताया जाता है उसका प्रयोजन इतना ही है कि हमारे हृदय में भक्ति का भाव बढ़े। भगवान ने अपनी छोटी छोटी आँखें खोली तो क्यों खोली? आँखें बंद कर ली तो क्यों कर ली? मिट्टी खाई तो क्यों खाई? किसी समय नहीं खाई तो क्यों नहीं खाई? इन सब बातों पर जो भी विचार किया गया है, वह सब भगवान की लीला का रसास्वादन करने के लिए ही किया गया है। यह थी मृद क्षण लीला। इस प्रकार भगवान लीला करते हुए गोकुल में सबको आनंद पहुँचा रहे हैं। राजा परीक्षित ने पूछा, नंद किम करोद ब्रह्मन? नंद और यशोदा ने ऐसा क्या पुण्य किया था जो देवकी और वसुदेव के पुत्र होते हुए भी भगवान श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का सुख नंद और यशोदा को मिला? उन्हें ऐसा सौभाग्य कैसे प्राप्त हुआ? श्री सुखदेव जी कहते हैं, नंद बाबा पहले वसु प्रवर द्रोण थे और धरा उनकी पत्नी थी। तभी उन्होंने ब्रह्मा जी का आशीर्वाद पा लिया था वर्तमान जन्म के इस सौभाग्य के लिए। देवकी और वसुदेव की बड़ी साधना थी, सो उनको भगवान की प्राप्ति हुई, परंतु यशोदा जी को पता तक नहीं चला कि भगवान वहाँ कब आए। अब यहाँ देखो, देवकी साधन संपन्न है, यशोदा जी साधनहीन है और पूतना है कुसाधन संपन्न। भगवान यहाँ तीनों के लिए ही कल्याण का मार्ग बता रहे हैं। तात्पर्य यही है कि भगवान सबका कल्याण करते हैं। भगवान की प्राप्ति सबकी हो सकती, सबको हो सकती है, चाहे कोई साधन संपन्न हो या साधनहीन हो या फिर कुसाधनरत हो, कोई कैसा भी हो, पर भगवान की कृपा तो सबके ऊपर होती है। उखल बंधन लीला। एक दिन की बात है, यशोदा मैया श्री कृष्ण के लिए मक्खन निकाल रही थी। देखो, घर में नौकर चाकरों की कमी नहीं थी, लेकिन श्री कृष्ण के सारे काम वे स्वयं ही करती हैं। दधी मंथन करते करते वे थक गईं। उनकी वेणी में जो मालिनी के फूल गुथे हुए थे, वे नीचे गिर गए। तब तक भगवान उनके पास पहुँच गए। उन्हें माँ के स्तन का दूध पीना बहुत अच्छा लगता था। जब देखो तब बालकृष्ण मचलते रहते थे। मथानी पकड़कर बालकृष्ण ने मैया को मत्थन से रोक दिया और अपने आप उनकी गोद में चढ़ गए। यह देखकर माँ को प्यार आ गया और वे अपने बालक को दूध पिलाने लगी। और तब हुआ क्या मालूम है, उधर सामने के चूल्हे पर दूध तप रहा था, उसमें उफान आ गया। दूध पीते हुए अभी बालकृष्ण का मन भरा नहीं था, लेकिन माँ का ध्यान उस दूध की ओर चला गया तो उन्होंने बालकृष्ण को गोद से नीचे उतारा और स्वयं दूध को बचाने चली गई।
अब भगवान को लगा कि मैं यहाँ बैठा हूँ और ये उस दूध को बचाने के लिए मुझे छोड़कर चली गई, ऐसा सोचकर संजात कोपः उन्हें क्रोध आ गया। स्फुरितारुणाधरम संदंशय दद्भिर्दधि मंथ भाजनम। भगवान के दांत होठ काटने लगे। पास ही पड़े लोढ़े से दही का मटका फोड़कर वे भित्वा मृषाक्षु झूठे आँसू बहाने लगे। मृषाश्रु। दूध उबल रहा था तो उसको बचाने के लिए माँ उठकर गई है। किसी ने वर्णन किया, वह दूध इसीलिए तप रहा था क्योंकि उसे लगा मुझे भी भगवान की प्राप्ति करनी है, मुझे भी भगवान के मुख में थोड़ा स्थान पाना है। लेकिन यह समय जल्दी नहीं आ रहा था तो उसने सोचा अब तो मैं आत्महत्या करूँगा। इसीलिए दूध में उफान आने लगा और वह अग्नि में गिरने लगा। इतने में माँ वहाँ जाती है और उसको रोकती है। तब दूध को बुरा लगा कि मैं कैसा पागल हूँ, मैं अपनी ही सोचता हूँ। आत्महत्या की सोचकर मैंने भगवान का दूध पीना छुड़ा दिया। ऐसा सोचकर दूध बैठ गया, लेकिन तब तक काम तो बिगड़ गया था। यशोदा जी जब दूध बचाने के लिए गईं तो यहाँ श्री कृष्ण ने तोड़फोड़ कर दी। फिर वे उल्टे उखल के ऊपर चढ़ गए और मटके से पुराना मक्खन निकाल लिया। वहाँ मरकटों की हमेशा भीड़ लगी रहती थी, वानर बहुत आते रहते थे। उनको माखन खिला रहे हैं उखल पर बैठकर। बीच बीच में पीछे मुड़कर देखते भी जा रहे हैं। माँ जब उधर लौटी और फूटा हुआ मटका देखा तो वे सब समझ गईं। उनको उसकी तो इतनी चिंता नहीं हुई, लेकिन वे सोचने लगी कि गया किधर। फिर उन्होंने देखा तो पाया कि ये महाराज बैठे हैं उखल के ऊपर। बोले, आज तो इसे पकड़कर बाँध ही देना चाहिए, अब यह बहुत शैतानी करने लगा है। जैसे ही श्री कृष्ण ने देखा कि माँ पकड़ने के लिए आ रही है तो डर के मारे वे वहाँ से भाग गए। देखो क्या ही आश्चर्य है, जिनके भय से मृत्यु भी भागती है, वही मैया के डर से वे ही भगवान भाग रहे हैं। गोप्यन्वाधावन यमाप योगिनाम क्षमम प्रवेष्टुम तपसेरितम मनः। अरे जाने कितना तप करके भी ऋषि मुनि जिनको ध्यान में भी पकड़ नहीं पाते, उनको पकड़ने के लिए यहाँ माँ दौड़ रही है और आगे आगे भगवान दौड़ रहे हैं और माँ उनके पीछे पीछे। जब भगवान ने देखा कि माँ थक गई हैं तो उन्होंने सोचा इनको ज़्यादा थकाना ठीक नहीं है। देखो कैसी दया है, कैसी करुणा है, भगवान पकड़ में आ गए। हस्ते गृहीत्वा भीषयन्त वागुरत। यशोदा जी ने पकड़ा और उन पर गुर्राई, बोली, आज तुझे मैं इस उखल के साथ बाँध कर रहूँगी। यह भी खल है, दुष्ट है और तू भी दुष्ट हो गया है। दुष्ट दुष्ट साथ में रहते हैं तो अब मैं तुम दोनों को साथ साथ कर देती हूँ। न चांतर्न बहिर् यस्य न पूर्वं नापि चापरं पूर्वापरम बहिश्चांत जगतो यो जगत यः। जो जगत का आदि अंत है, जो स्वयं जगत बना है, जिसके आदि मध्य अंत बाहर और भीतर का कोई पता नहीं लग सकता, उसको बांधना है और वह भी रस्सी से। बोले अच्छा बांधो, दाम यानी रस्सी, उसी से उखल के साथ इनको बांधना है। जब यशोदा जी बांधने लगती हैं तो हर बार होता क्या है कि वह रस्सी दो उंगल कम पड़ जाती है। अच्छा देखो कैसा आश्चर्य है। वामन अवतार के समय भगवान बहुत बड़े हो गए थे, लेकिन यहाँ न वह बड़े हुए न छोटे, ज्यों के त्यों ही रहे, फिर भी दो उंगल रस्सी कम पड़ जाती है। कैसी विचित्र बात है। यशोदा मैया दूसरी रस्सी ढूंढ कर लाई और उसे जोड़कर रस्सी को लंबा किया, तब भी वह दो उंगल कम पड़ रही है। उनकी समझ में नहीं आ रहा है कि यह लड़का बड़ा नहीं हो रहा है, मोटा नहीं हो रहा है, बढ़ भी नहीं रहा है, कुछ और भी नहीं हो रहा है, फिर भी यह रस्सी हर बार कम कैसे पड़ती जा रही है, क्या करें? लेकिन माँ ने कहा कि चाहे जैसे हो, आज मैं तुमको बाँध कर ही रहूँगी। अब दोनों में स्पर्धा सी हो रही है। भगवान ने कहा, तुम मुझे बाँध नहीं सकती, तुमने द्वैत की उपाधि रखी है ना, इसीलिए रस्सी दो उंगल कम पड़ती जा रही है। पहले तुम द्वैत को छोड़ो। लेकिन थोड़ी देर बाद जब उन्होंने देखा कि माता बहुत थक गई हैं, दृष्ट्वा परिश्रमम कृष्ण कृपया सीत स्वबंधने, तब कृपा करके भगवान बंधन में आ गए। अन्यथा भगवान को क्या कभी बंधन में आ सकते हैं? क्या उन्हें कोई बाँध सकता है? इसीलिए भक्तों ने कहा, प्रबल प्रेम के पाले पड़कर प्रभु को नियम बदलते देखा, अपना मान टले टल जाए, भक्त का मान न टलते देखा। प्रबल प्रेम के कारण भगवान अपने नियम भी बदल देते हैं। अपना मान भले ही टल जाए, लेकिन भक्त का मान भंग कभी नहीं होने देते। भक्त मुझे बांधना ही चाहता है तो चलो ठीक है, मैं बंध जाता हूँ। एवं समदर्शिता यंग हरिणाभृत्यवश्यता। इस प्रकार की कृपा करके भगवान हमें दिखाते हैं कि वे भक्त पराधीन कितने भक्त परवश हैं। देखो आगे महाभारत के समय भगवान जब हस्तिनापुर जाते हैं और दुर्योधन आदि जब उनको पकड़ने की कोशिश करते हैं तो भगवान विश्व रूप धारण कर लेते हैं, उनकी पकड़ में नहीं आते। वे ही भगवान यहाँ यशोदा के हाथों उखल से बंध गए। प्रेम के वश होकर भगवान कुछ भी करने को तैयार हो जाते हैं, लेकिन कोई यदि ज़्यादा चतुराई दिखाना चाहे तो भगवान भी जानते हैं कि उनके साथ कैसा खेल करना चाहिए। तो यहाँ भगवान बंध गए, उन्हें बाँध लिया गया तो यशोदा जी बड़ी खुश हो गई। फिर कहती हैं, बंधा रह यहाँ पर, अब मैं शांति से काम कर पाऊंगी। बोले जाओ, वे चली गईं।
यमलार्जुन का उद्धार। वहाँ पास ही में यमलार्जुन नाम के दो पेड़ थे। नलकूबर और मणिग्रीव ये दोनों कुबेर के पुत्र थे। नारद जी के शाप के कारण ये पेड़ बन गए थे। एक बार श्रीमद से मत्त होकर वारुणी का पान करके अनेक स्त्रियों के साथ वे जल विहार कर रहे थे तरह तरह की क्रीड़ा कर रहे थे। नारद जी वहाँ से जा रहे थे। नारद जी को देखकर उन स्त्रियों ने वस्त्र धारण कर लिए, परंतु इन दोनों ने वस्त्र धारण नहीं किए। इन पर अनुग्रह करने की दृष्टि से ही नारद जी ने शाप दे दिया कि तुम लोग उन्मत्त होकर बड़ी जड़ता का काम कर रहे हो, जाओ तुम जड़ बन जाओ। जब तुम दोनों को भगवान का स्पर्श होगा, तब तुम्हें मोक्ष मिल जाएगा। इसी से ये दोनों साथ साथ ही वृक्ष बन गए। अब भगवान यमलार्जुन वृक्ष बने उन दोनों का उद्धार करना चाहते हैं। वास्तव में यहाँ भगवान केवल भक्त की वाणी को सत्य सिद्ध करना चाहते हैं। वे सोचते हैं, नारद जी ने शाप देने के बाद इन पर अनुग्रह भी किया है, उनकी वाणी को सत्य करना है। इसीलिए भगवान उन पेड़ों के पास जाते हैं। वे स्वयं तो उन दोनों वृक्षों के बीच से निकलकर आगे निकल आते हैं, पर साथ में बंधा हुआ वह बड़ा सा ऊखल टेढ़ा होकर अटक जाता है। भगवान उसे खींच रहे हैं। जैसे ही भगवान ने उसे खींचा, वैसे ही वे दोनों पेड़ जड़ से उखड़कर नीचे गिर पड़े। उनमें से नलकूबर और मणिग्रीव ये दोनों कुबेर पुत्र निकले। वे भगवान से प्रार्थना करते हैं, भगवान की स्तुति करते हैं कि हमसे बड़ी गलती हो गई थी, लेकिन अब आपने हमें मुक्त कर दिया है। अब हम यही वर चाहते हैं कि वाणी गुणानुकथने श्रवणौ कथायाम हस्तौ च कर्मसु मनस्तव पादयोर्नः स्मृत्याम शिरस्तव निवास जगत प्रणामे दृष्टि सताम दर्शनेस्तु भवतनूनाम। हमारी वाणी आपका गुणानुकथन करती रहे, हमारे कान आपकी कथा सुनते रहें, हमारे हाथ आपकी सेवा करते रहें और मन आपके चरणों में लीन रहे, सिर आपके चरणों में झुक जाए और हमें सत्पुरुषों का दर्शन होता रहे। हम आपसे यही वर मांगते हैं। भगवान उनको इच्छित वरदान देते हुए कहते हैं, तथास्तु, तुम्हारा मन मुझमें लगा रहेगा। पेड़ों के गिरने की आवाज़ हुई तो नंद आदि सारे गोप जो आस पास थे दौड़कर वहाँ पहुँच गए। इतने बड़े पेड़ उखड़कर कैसे गिर पड़े, यह उनकी समझ में नहीं आया। और देखते क्या हैं कि उखल से बंधे हुए ये महाराज श्री कृष्ण वहीं पर हैं। उन्होंने पूछा, यह कैसे हुआ? तो अन्य छोटे छोटे बच्चे जो हमेशा भगवान के साथ रहते थे, वे बोले कि यह उखल को खींचते हुए यहाँ लेकर आया और उसे पेड़ों के उस ओर खींच रहा था, उसी से ये पेड़ उखड़ गए। और बोले, न ते तदुक्तम जगृहुर्न घटे ते तस्य तत्। तुम बच्चे न जाने हर बार क्या उल्टी सीधी बातें बताते रहते हो। यह छोटा सा बच्चा इतना बड़ा उखल खींचकर कैसे ला सकता है?
बालस्योत्पाटनं तरवोः केचित् संदिग्ध चेतसः। उन्होंने बच्चों की बात को मानना तो नहीं, परंतु वे इसी बात से प्रसन्न थे कि जो कुछ हुआ हो पर वह कृष्ण सुरक्षित तो है। जाने क्यों इसके ऊपर जन्म से ही एक के बाद एक संकट आते ही रहते हैं। पता नहीं यह कैसा बालक है। ऐसे ये भगवान गोकुल में पल रहे हैं। एक दिन वहाँ फल बेचने वाली आती है। सभी जीवों को कर्म फल देने वाले तो भगवान स्वयं हैं। तथापि क्रीणि भो फलानीति श्रुत्वा सत्वरमुच्चतः। जब भगवान ने सुना कि कोई फल वाली कह रही है, फल लीजिए, ताजे ताजे फल लीजिए, तो ये दौड़कर बाहर आए। छोटे से हैं, दौड़ते हुए आते हैं अपनी अंजलि में अनाज लेकर। अनाज तो सारा मार्ग में ही बिखर गया था। वे अपने दोनों हाथ आगे बढ़ा देते हैं, फल वाली इनके छोटे छोटे हाथों को फलों से भर देती हैं। फिर भगवान उसकी टोकरी रत्नों से भर देते हैं, लेकिन उसे पता नहीं चलता। घर जाकर वह देखती है कि उसकी टोकरी में रत्न भरे हुए हैं। इस प्रकार गोकुल में भगवान बड़े हो रहे हैं। घटनाक्रम को देखते हुए व्रज के नंद आदि बड़े बड़े गोप सोच में पड़ गए। उनका विचार था कि अब हमें कुछ करना चाहिए। उपनंद नाम के एक गोप ने कहा कि गोकुल में आजकल उत्पात बहुत हो रहे हैं, इसीलिए हमको गोकुल छोड़ देना चाहिए। पास ही में एक अच्छी जगह है, चलकर अब वहीं रहना चाहिए। कौन सी जगह है? पास में वृंदावन नाम की एक जगह है। वृंदावन बहुत अच्छी जगह है। अपने बाल बच्चों को, सगे संबंधियों को लेकर अब हम वृंदावन चलते हैं, इस जगह को छोड़कर। लगता है यह जगह अशुभ है। गोकुल के सभी लोगों को यह बात बहुत पसंद आई। बस जल्दी जल्दी सबने अपनी बैलगाड़ियाँ, छकड़े सब तैयार किए, सामान लादा और चल पड़े। उन सबको अब वृंदावन जाकर वहीं रहना है। वृंदावनम गोवर्धनम यमुना पुलिनानि च। वे सब वृंदावन में आकर बस गए। वृंदावन की बड़ी शोभा थी। गोवर्धन पर्वत भी मन को प्रसन्न करते थे और यमुना जी की पुलिन भी मनभावन थे। सब देखकर बलराम तथा श्री कृष्ण का मन प्रेम से भर गया। अपनी बाल लीलाओं से उन्होंने गोकुल की तरह यहाँ भी सबका मन मोह लिया। समय आने पर वे वत्सपाल बनकर अन्य ग्वाल बालकों के साथ बछड़ों को लेकर जाते थे। बछड़े भी चरा लाते और साथ साथ सभी मिलकर तरह तरह के खेल भी खेलते थे। वत्सासुर का उद्धार। एक दिन की बात है, यथावत ये सब बछड़ों को चराते हुए यमुना तट पर पहुँच गए। तब इन्हें मारने के लिए एक असुर बछड़े का रूप लेकर वहाँ आ गया। उसका नाम था वत्सासुर।
भगवान ने उसको पहचान लिया कि वास्तव में यह बछड़ा नहीं, असुर है। भगवान ने उसकी टांग पकड़ी और गोल गोल घुमाकर उसे कैथे के वृक्ष पर पटक दिया। बच्चों ने देखा कि बछड़ों की सेवा करने वाले भगवान बछड़े को मार रहे हैं। यह वत्सासुर अहमता ममता आसक्ति का प्रतीक है। भगवान ने पहले अविद्या पूतना को मारा, फिर जड़वाद शकटासुर को मारा, उसके बाद काम तृणावर्त जो सबको खूब घुमाता है उसे मारा। काम वासना जब आती है तो वह तृणावर्त की तरह आदमी को उड़ाकर ले जाती है और मार कर पटक देती है। अब भगवान ने ममता वत्सासुर को भी मार दिया। बकासुर का उद्धार। बछड़ों को चराने हेतु बलराम, श्याम तथा ग्वाल बाल वन वन घुमा करते थे। एक दिन बछड़ों को जल पिलाकर वे स्वयं भी जल पी रहे थे तो उन्होंने देखा वहाँ एक बड़ा सा बगुला बैठा हुआ है। यह बगुला बक है, बकी पूतना का भाई। उसका मुँह बड़ा विशाल है। स वही बको नाम महानु महान सुरो बकरूप दृक आगत्य सहसा कृष्णम तीक्ष्ण तुंडो ग्रसद बलि। जैसे ही उसने भगवान श्री कृष्ण को आते देखा, बोला, इसने ही मेरी बहन को मारा था, बस अब उन्हें निकल गया। सारे ग्वाल बाल व्याकुल हो गए, अरे श्री कृष्ण कहाँ गए? इसने तो उनको निगल ही लिया। जब कृष्ण श्री कृष्ण बगुले के भीतर गए तो वहाँ अग्नि उत्पन्न हो गई। घबराकर बगुले ने श्री कृष्ण को उगल दिया। फिर वह चोंच से भगवान को घायल करने लगा। भगवान ने उसके दोनों चोंच पकड़कर उसे फाड़ डाला। बकासुर का वध हो गया। बक तो आपको मालूम है ना, बगुला भगत का अर्थ सब जानते ही हैं। एक पैर पर ऐसे खड़ा हो जाता है जैसे ध्यानस्थ हो, परंतु जैसे ही मछली देखी झट से वह उसे पकड़ लेता है। यह बगुला बड़ा दम्भी होता है। देखो, भगवान श्री कृष्ण की लीलाएँ ऐसी हैं, ऊपर से लगता है उन्होंने इसको मारा उसको मारा, परंतु इन सब पर यदि हम आध्यात्मिक दृष्टि से विचार करें, इन्हें अपने ही अंतःकरण में देखते जाएँ, तो इनका अर्थ यानी जिनके ये प्रतीक हैं वे सब सामने आते जाएँगे। अविद्या, जड़ता, काम, दंभ ये सब आते हैं और भगवान सबको खत्म करते जा रहे हैं। ये सब असुर बनकर गोकुल में आए, अब वृंदावन में भी असुर रहे हैं। वहाँ भी भगवान स्वयं उनको नष्ट कर रहे हैं। इसीलिए देखो, हृदय में भगवान का प्रवेश हो जाए तो कितनी अच्छी बात होगी। बस फिर तो वे सही सारा काम करते जाते हैं, फिर हमको कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। वे ही हमारे अंतःकरण में उठने वाली आसुरी वृत्तियों को नष्ट करते रहते हैं। इस प्रकार बकासुर का वध हुआ। ये बच्चे सबको बताते रहते थे कि आज इन्होंने इसको मारा, फिर उसको मारा। सुन सुनकर सब लोगों को बड़ा आश्चर्य होता था। फिर भी वे यही समझते थे कि इस बच्चों में भगवान की शक्ति है, इसीलिए इससे ऐसे काम हो पा रहे हैं।
क्वचिद वनाशाय मनो ददद व्रजात् प्रातः समुत्थाय वयस्य वत्सपान प्रबोधयञ्छृङ्गरवेण चारुणा विनिर्गतो वत्सपुरसरो हरिः। अब भगवान सब बच्चों के ग्वाल बालों के नायक बन गए। एक दिन वन में कलेवा नाश्ता करने की सोचकर उन्होंने सुबह सुबह सिंगी बजाकर सबको बुला लिया और बछड़ों को लेकर सभी बच्चों सहित व्रज से चल पड़े। उनमें सबसे छोटे होते हुए भी सबका नेतृत्व करने का उनका स्वभाव था। अब ये सबको लेकर जा रहे हैं। दूसरे सभी बच्चों को न जाने क्यों श्री कृष्ण पर ऐसा प्यार आता था कि वे सब भगवान का स्पर्श करना चाहते थे। बोले, मैं भगवान का स्पर्श करूँगा। अहम पूर्वम अहम पूर्वमिति संस्पृश्य रे मिरे। दौड़ दौड़ कर आते थे और भगवान का स्पर्श करते थे कि देखो, मैंने सबसे पहले स्पर्श किया। उससे उनको अलौकिक सुख मिलता था, क्योंकि सुखेन ब्रह्म संस्पर्श अत्यंतम सुखम श्नुते। तब उन्हें ब्रह्म संस्पर्श प्राप्त होता था। ब्रह्म संस्पर्श पाकर ये लोग अत्यंत सुखी होते थे। अधासुर का वध। अब एक दिन ये खेल रहे थे, तब दृष्टवार भकान कृष्ण मुखान अधासुर। अधासुर वहाँ आ गया। अधमाने पाप, देखो कंस एक के बाद एक असुरों को भेज रहा था। अधासुर ने देखा कि बच्चे खेल रहे हैं। कंसानुशिष्ट स बकी बकानुजः। यह बकी तथा बक का छोटा भाई है। एक अविद्या बकी थी, उसका एक दम भाई था दम्भ बक और दूसरा भाई है पाप। इसका अर्थ क्या हुआ? जहाँ पर अविद्या हो, दम्भ हो, वहाँ पाप का भी प्रवेश हो ही जाता है। इसको समझने की दूसरी भी दृष्टि बताई गई है। ये गोप बाल भगवान श्री कृष्ण के साथ खेल रहे थे, उन्हें अपनी बराबरी का मानकर। अब यह जीव अपने आप को भगवान की बराबरी का मानकर खेलने लग जाता है, तब उसके जीवन में थोड़ा पाप आ जाता है। हमारे जीवन की ही बात को यहाँ कथा के रूप में बता रहे हैं। देखिए, रावण ने, हिरण्यकशिपु ने क्या भगवान की बराबरी करने की बात नहीं सोची थी? अतः यहाँ एक ओर से तो हम प्यार से भगवान की लीला देखनी चाहिए और दूसरी ओर से अपने जीवन में उसका तात्पर्य समझने का, अर्थ ढूँढने का भी प्रयास करना चाहिए। अब अघासुर आया और उसने जब देखा बच्चे खेल रहे हैं तो उसने अजगर का रूप धारण कर लिया। वह बहुत बड़ा अजगर बन गया और अपना मुँह फैलाकर बैठ गया। उसके मुँह के दोनों भाग गुफा जैसे लगते थे। जब बच्चे आए तो उनको वहाँ गुफा दिखाई दी तो उन्होंने सोचा अंदर चलकर देखते हैं कि यह कैसी गुफा है।
धृत्वाद्भुतं व्यात्तगुहाननं तदा पथि व्यशेत ग्रसनाशया खलः। यह अघासुर खल है, मुँह फैलाकर बैठा है। खेल खेल में सारे के सारे बच्चे उसके मुख में प्रवेश कर गए। भगवान ने देखा कि सबके सब अंदर चले गए हैं, अब क्या करें? ऐसा सोचकर वे स्वयं भी अंदर प्रवेश करते हैं। तब क्या होता है? तब यह अजगर अपना मुख बंद कर लेता है। ततो अतिकायस्य निरुद्ध मार्गिणौ युदगीर्ण दृष्टे भ्रमतस्त्वितस्ततः पूर्णो अंतरंगे पवनो निरुद्धो मूर्धन विनिष्पाटय विनिर्गतो बहिः। भगवान क्या उसे जानते नहीं? अंदर जाकर वे ऐसे बढ़ने लगे कि उसके गले तक पहुँच गए। उसका श्वास पूरी तरह से रुक गया, वह व्याकुल हो गया। अंततः उसके प्राण ब्रह्मरंध्र से बाहर निकल गए। तब भगवान ने अपनी अमृतमयी दृष्टि से सभी ग्वाल बाल तथा बछड़ों को जीवित किया और उन अपने साथ सबको बाहर ले आए। बोले, तुम लोग चाहे जहाँ प्रवेश करने के पहले जरा देखो तो करो कि कहाँ प्रवेश कर रहे हो। हम लोग भी ऐसा ही करते हैं। पाप मुँह खोल कर बैठा रहता है, यह क्या है कहते हुए बस घुस जाते हैं उसके अंदर। अंदर घुस जाने के बाद पाप मुँह बंद कर लेता है और फिर हम पाप कर्म करते चले जाते हैं। इस बात को पहचानना आना चाहिए कि वह पाप मुँह खोल कर बैठा है, हमको आमंत्रण दे रहा है। क्या इसके अंदर जाना चाहिए? हमें जाना कहाँ है, यह पहले अच्छी तरह से सोच लेना चाहिए। ब्रह्मा जी का मोह। यहाँ एक बात कही गई है कि जब यह घटना हुई तब भगवान पाँच साल के थे, लेकिन एक साल बाद बच्चे अपने अपने माता पिताओं को यह घटना सुनाते हैं कि आज भगवान बालकृष्ण ने अजगर को मारा। एक साल के बाद सुनाया तो राजा परीक्षित को शंका हुई। वे भगवान शुकदेव जी से पूछते हैं कि एक साल पूर्व की बात को ये बच्चे कैसे बता रहे हैं जैसे आज ही हुआ है, वह कैसे? श्री शुकदेव जी कहते हैं, भगवान ने जब अघासुर से सबको बचा लिया तब वे उन सबको यमुना जी के तट पर ले गए। फिर कहने लगे कि देखो तो सही, यहाँ की बालू कितनी कोमल है, यहाँ सब कुछ कितना रमणीक लगता है, यह स्थान हमारे खेल कूद के लिए बहुत बढ़िया है। अब हमें यहीं पर पहले भोजन कर लेना चाहिए। पास ही बछड़ों के लिए हरी हरी घास भी है, वे वहाँ चढ़ते रहेंगे। सबको बात अच्छी लगी तो उन्होंने कहा, ठीक है। यहाँ बड़ा सुंदर वर्णन किया गया है कि बछड़े तो सब घास चरने चले गए, लेकिन सारे ग्वाल बाल भगवान के चारों ओर मंडलाकार में बैठ गए। अब देखो, सर्वे मिथो दर्शयन्तः स्व स्व भोज्य रुचिं पृथक हसंतो हासयन्तश्चाभ्य वजहक सहेश्वरः।
बिभ्रद्वेणुं जठरपटयोः शृङ्गवेत्रे च कक्षे वामे पाणौ मृसण कवलं तत्फलान्यङ्गुलिषु। तिष्ठन् मध्ये स्वपरि सुहृदो हासयन् नर्मभिः स्वयै स्वर्गे लोके मिषति विभुजे यज्ञभुज बालकेलिः। भगवान श्री कृष्ण ने छोटा सा पीताम्बर पहना हुआ है, जठर पटयो कमर में वेणु को खोस रखा है। श्रृंगवेत्रे च कक्षे और अपनी सींग तथा बेंत को बगल में दबा लिया है। वामे पाणौ मसृण कवलम बाएँ हाथ में दही भात लिए बैठे हैं। तत्फलान्यंगुलीषु नींबू, आंवला, अदरक आदि का अचार उंगलियों में दबा रखा है। तिष्ठन मध्ये स्वपरि सुहृदो हासयन नर्म भी स्वहई और बीच में बैठकर सबको हास्यपूर्ण बातें, चुटकुले आदि सुनाते हुए सभी ग्वाल बालों को हंसा रहे हैं। स्वर्गे लोके मिशति। स्वर्ग के देवता भी इस अद्भुत लीला को देखकर आश्चर्यचकित हो रहे थे कि समस्त यज्ञों के भोक्ता स्वयं भगवान जो हमारे लिए किए जाने वाले यज्ञों में जल्दी नहीं आते, वे ही यहाँ पर इन बच्चों के साथ हँसी मज़ाक करते हुए खा रहे हैं। इस प्रकार आनंद से भरे उस भोज में सभी गोप गोप बाल भगवान के साथ बैठकर हंस बोल रहे थे, खा ही रहे थे कि इतने में उनका ध्यान भगवान को छोड़कर बछड़ों की ओर चला गया। हरी हरी घास के लोभ में वे दूर जंगल में निकल गए थे। गोप बाल कहने लगे, अरे हमारे बछड़े किधर गए? यानी इनका ध्यान भगवान से हट गया। बछड़े या गोवत्स को तथा गाय को गोभी कहते हैं। तो यहाँ बछड़े माने इंद्रियाँ। हमारी इंद्रियाँ भी कभी कभी भगवान को छोड़कर चरने चली जाती हैं। ये बछड़े अब तक तो भगवान के आसपास थे, उनको हरी हरी घास दिखाई दी तो ये वे भगवान को छोड़कर हरी घास में चले गए। इसी प्रकार हमारी इंद्रियाँ भी कहीं कहीं जाती रहती हैं। कहीं टीवी पर कोई अच्छा धारावाहिक आ रहा हो तो बोले, आज भागवत के प्रवचन में नहीं जाएँगे। ऐसा होता है ना, आज कथा में नहीं जाएँगे, ज्ञान यज्ञ में नहीं जाएँगे, ऐसा हो जाता है। जैसे बछड़ों को घास दिखाई दी तो वे वहाँ चले गए। वैसे ही हमारी इंद्रियाँ भी जाती रहती हैं। और अब ये गोप बाल क्या हैं, किसके प्रतीक हैं? ये गायों और वत्सों की इंद्रियों की सुरक्षा करने वाले हैं। वे भी इंद्रियों के पीछे पीछे जाने लगे। भगवान ने कहा, लो, मैं यहाँ बैठा हूँ और पहले इंद्रियाँ गई, फिर उनके पीछे पीछे गोप बाल यानी मन भी जा रहा है। यदि इंद्रियाँ गो हैं तो गोप बाल मन है। जब गोप बालों का ध्यान बछड़ों की ओर गया तो वे उन्हें ढूँढने के लिए जाने लगे। भगवान सोचते हैं, इनको संभालना चाहिए, ये भी उद्विग्न होकर जा रहे हैं। भगवान ने ग्वाल बालों से कहा, तुम लोग यहीं भोजन करते रहो, मैं शीघ्र ही बछड़ों को ढूंढ लाता हूँ।
ऐसा कहकर भगवान चले गए। ब्रह्मा जी सब देख रहे थे, उन्हें अध के मोक्ष को अघ अघ के मोक्ष को देखकर पहले से ही विस्मय हो रहा था कि यह अघ पाप की मुक्ति तो वेद विरुद्ध है। अब ब्रह्मा जी को मोह हुआ, उन्हें लगा इस छोटे से बालक ने न जाने यहाँ क्या क्या कर रखा है। ये छोटे छोटे बच्चे, स्त्रियाँ, पुरुष इतना ही नहीं तो बड़े बूढ़े भी सभी लोग इसके पीछे पागल रहते हैं। यह बच्चा तो आबाल वृद्ध सबका प्रिय बना हुआ है, ऐसी क्या बात है इसमें। देखो, हालाँकि भगवान ने ब्रह्मा जी को पहले ही बता दिया था कि मैं अवतार लेकर आऊँगा, लेकिन तब भी उनकी लीला देख देख कर एक तो ब्रह्मा जी को मोह हो गया और उनको जो सभी से सम्मान मिल रहा था उसे देखकर भी उनको लगा कि यह क्या, ये सब लोग इनकी पूजा करते हैं, इनसे इतना प्यार करते हैं, मैं देखना चाहता हूँ कि इनमें ऐसी कौन सी शक्ति है। दूसरी बात, वे भगवान की और भी कोई महिमा देखना चाहते थे। उन्हें भगवान की कोई और लीला देखने की इच्छा हुई। उन्होंने पहले सारे बछड़ों को, फिर सारे गोप बालों को एक पर्वत की गुफा में छिपा दिया और गुफा बंद कर दी और सबको बेहोश कर दिया। बोले, अब देखता हूँ ये क्या करते हैं। ब्रह्मा जी सोचने लगे कि देखता हूँ अब इन सब बछड़ों को और ग्वाल बालों को ये वापस कैसे ले आते हैं। भगवान ने पहाड़ों, गुफाओं और अनेक अनेक स्थानों पर बछड़ों को ढूंढा पर खोज नहीं पाए। लौटकर उन्होंने देखा कि वहाँ ग्वाल बाल भी नहीं है, तो वे समझ गए। बोले, अच्छा ब्रह्मा जी हमारे साथ खेल करते हो। प्रारंभ में ही हम देख चुके हैं कि ब्रह्मा जी तथा भगवान में क्या अंतर है। ब्रह्मा जी की सृष्टि में और नारायण भगवान की सृष्टि में क्या भेद है। पहले जीव हो यानी उपादान कारण हो, तब उनके कर्मों के अनुसार ही ब्रह्मा जी सृष्टि बनाते हैं। वे नया पदार्थ नहीं बना सकते, नए जीवों को नहीं बना सकते, नया कर्म उत्पन्न नहीं कर सकते। नारायण भगवान को इन सब चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। बिना किसी चीज़ के ही वे सब बना सकते हैं। संग सहायन दूजा, उनको दूसरे किसी के सहारे की आवश्यकता भी नहीं पड़ती। भगवान ने देखा कि ब्रह्मा जी बछड़ों को ही नहीं बालकों को भी ले गए हैं। भगवान स्वयं अनेक रूपों में प्रकट हो गए। जितने गोप बालक थे, जितने बछड़े थे, उनकी जो आयु थी, उनका जैसा चलना, बोलना, हंसना, बैठना आदि था, वह सब बिल्कुल वैसा का वैसा था। बस अंतर यह था कि उस उस रूप में अब स्वयं भगवान थे। ग्वाल बाल या बछड़े नहीं। उनके माता पिता को पता ही नहीं चला कि अपना बच्चा बदल गया है। यद्यपि एक बात अवश्य थी कि अब उन्हें अपने बच्चों पर और गायों को अपने अपने बछड़ों पर ज़्यादा प्यार आने लगा था। तथापि उनकी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर हमको अपने बच्चों पर इतना ज़्यादा प्रेम क्यों आ रहा है।
वे सब अपने बच्चों से बहुत ही ज़्यादा प्यार करने लगे। यथावत भगवान रोज सुबह उनको उठाते हैं, लेकर जाते हैं, खेलकर बछड़े चराकर वापस भी लेकर आते हैं। एक साल तक यह इसी प्रकार चलता रहा। एक साल के बाद ब्रह्मा जी वहाँ आकर देखते हैं कि भगवान सबके साथ बैठे हैं। देखते देखते ही अचानक दृश्य बदल गया। वहाँ जितने गोप बाल थे सबके सब शंख, चक्र, गदा, पद्मधारी विष्णु के रूप में उनको दिखाई देने लगे। उन्होंने अपने सिर को हाथ लगाया कि मैं कैसा मूढ़ हूँ, मैंने कैसे मोह में पड़ गया, ये तो भगवान ही बैठे हैं। ब्रह्मा जी सामने आकर नमस्कार करते हैं, कहते हैं, भगवान मुझे क्षमा कर दीजिए। उत्क्षेपणम गर्भ गर्भगतस्य पादयोः किम कल्पते मातुर्घोष जागसे किमस्ति नास्ति व्यपदेशभूषितं तवास्ति कुक्षे कियदप्यनन्तः। ब्रह्मा जी ने यहाँ एक बड़ी अच्छी बात कही कि भगवान, बच्चा जब माँ के गर्भ में होता है तो वह कभी पैर फेंकता रहता है तो कभी माँ को उकसाता रहता है, परंतु माँ उसका बुरा नहीं मानती। उसी प्रकार हम भी आपके पेट में पैर मारते रहते हैं, हम भी छोटे छोटे बालक हैं, आप उसका बुरा न आप उसका बुरा न मानना, आप हमें माफ़ कर दीजिए। अहो भाग्य महो भाग्य। नंद गोप व्रज शोक साम यन मित्रम परमानंदम पूर्णम ब्रह्म सनातनम। देखो व्रज के लोगों का कैसा भाग्य है, नंद बाबा का, ब्रज गोपों का, गोप बालों का कैसा भाग्य है कि साक्षात सच्चिदानंद ब्रह्म ही उनके पुत्र मित्र बन बैठे हैं और उनके साथ हँसते हैं, खेलते हैं, दौड़ते हैं, खाना खाते हैं, क्या क्या खेल करते रहते हैं। धन्य भाग्य है इनका। अनुजानी ही माम कृष्ण सर्वम त्वं वेत्सि सर्वदृक् त्वमेव जगताम नाथो जगदे तत्व वार्पितम। ब्रह्मा जी पुनः कहते हैं, यह संपूर्ण जगत आपके चरणों में अर्पित है। आप सर्वज्ञ, सर्वशक्तिमान, सर्वेश्वर, सर्वव्यापी भगवान हैं। आप हमें क्षमा कीजिए। भगवान ने कहा अच्छा ठीक है, माफ़ कर दिया। उन्होंने ब्रह्मा जी का मोह दूर कर दिया। एक बार किसी कल्प में ऐसी भी कथा आती है कि ब्रह्मा जी को जब मोह हो गया तो वे एक बार गोलोक में गए। वहाँ जाकर वहाँ पर देखते क्या हैं कि श्री कृष्ण की सखियाँ खड़ी हैं छड़ी लेकर। वे ब्रह्मा जी को अंदर जाने नहीं देती। रुको, कौन हो तुम? बोले, मैं ब्रह्मा हूँ। ब्रह्मा? कौन से ब्रह्मांड के ब्रह्मा? ब्रह्मा जी ने कहा, ब्रह्मांड भी बहुत सारे होते हैं। अरे, यहाँ रोज ही ब्रह्मा आते रहते हैं। कौन से ब्रह्मा हो तुम? ऐसा उनसे प्रश्न पूछा। ब्रह्मा जी की ऐसी ऐसी कथाएँ भी आती हैं।
एक बार ब्रह्मा जी को मोह हो गया कि मैं बहुत बड़ा हूँ। तब वे रेगिस्तान से होकर कहीं जा रहे थे तो उनको पार करने के लिए रास्ता ही नहीं मिल रहा था। एक लंबी कतार में बहुत सारे ऊँट जा रहे थे। वे सब लदे हुए थे। ऊँटों के चालक इनकी तरफ़ देखते तक नहीं थे। वे बस अपने रास्ते से चलते जा रहे थे। ब्रह्मा जी ने देखा कि कतार खत्म ही नहीं होती। जैसे मुंबई के मरीन ड्राइव पर एक के बाद एक वाहन आते ही रहते हैं, पार कर ही नहीं पाते। तब ब्रह्मा जी ने एक को कहा कि भाई, तू जरा रुक जा, वह रुकता नहीं, देखता तक नहीं। ब्रह्मा जी ने सोचा, मैं ब्रह्मा इसे रोकता हूँ, फिर भी यह रुकता नहीं, बात क्या है? आखिर उन्होंने गुस्से से एक को रोक ही लिया। और उससे पूछने लगे कि ऊँट के ऊपर क्या लाद कर ले जा रहे हो? वह कहता है, ये सब ब्रह्मा जी हैं नए नए ब्रह्मांड बन रहे हैं, वहाँ इनको नियुक्त करना है, इसीलिए इन्हें ले जा रहे हैं। ब्रह्मा जी ने कहा, नमस्ते। वे समझ गए कि व्यर्थ ही में उन्हें अपने ब्रह्मा होने का अभिमान हो गया था। उनके जैसे जाने कितने ब्रह्मा हैं, जैसे छोटा सा गाँव हो और वहाँ कोई इंजीनियर, डॉक्टर या कलेक्टर हो तो उसे लगता है कि मैं बहुत बड़ा आदमी हूँ। लेकिन मुंबई जैसे शहर में जाने कितने इंजीनियर, कलेक्टर या डॉक्टर होंगे, कुछ पता लगता है? उसका कोई हिसाब होगा? छोटे से शहर में लोग स्वयं को बहुत बड़ा समझकर बैठ जाते हैं। ऐसी ही स्थिति ब्रह्मा जी की भी हो गई थी। अब ब्रह्मा जी का मोह दूर हो गया। ब्रह्मा जी ने गुफा से ग्वाल बालों को तथा बछड़ों को यथास्थान पहुँचा दिया। उनको पता ही नहीं चला कि एक साल तक हम यहाँ गुफा में पड़े हुए थे। इसलिए उन्होंने यही सोचा कि अघासुर वध की कथा आज की ही है। भगवान की आयु तो पाँच से छह साल की हो गई, लेकिन घर आकर ये बालक बताते हैं कि आज इन्होंने अघासुर को मारा। इस बीच भगवान ने ब्रह्मा जी के मोह का मर्दन किया। परीक्षित ने पुनः सुखदेव जी से पूछा कि ये सब लोग श्री कृष्ण से इतना प्यार क्यों करते थे? तस्मात् प्रियतम स्वात्मा सर्वेषामपि देहिनाम। श्री सुखदेव जी कहते हैं, सारे देहदारियों के प्रिय आत्मा यही हैं। सारे ग्वाल बाल जब श्री कृष्ण से प्यार करते थे तो वास्तव में वे अपने आप से ही प्यार करते थे। भले ही उन्हें पता नहीं था कि ये श्री कृष्ण हमारी अपनी आत्मा ही हैं, लेकिन अनजाने में भी, नहीं जानते हुए भी वे श्री कृष्ण से अत्यधिक प्यार करते थे। उसका कारण यही था। पदम पदम यद विपदाम न तेषाम। वैसे तो जीवन में पग पग पर विपदा आती रहती है, लेकिन जो भगवान के पद पकड़ लेते हैं, भगवान के चरण कमलों का आश्रय ग्रहण कर लेते हैं, उनकी सारी विपदा सदा के लिए दूर हो जाती है। इस प्रकार यह ब्रह्म स्तुति नाम का चौदहवां अध्याय समाप्त होता है। अब आता है पंद्रहवां अध्याय। ततश्च पौंगण्डवयः श्रितो वर्जे बभूवतुस्तौ सम्मतौ निरीक्ष्य रन्तुं भगवान मनोदधे। अब भगवान श्री कृष्ण तथा बलराम जी छठे वर्ष में प्रवेश कर चुके थे, इसलिए अब उन्हें गोई चराने की अनुमति मिल गई थी। गोई चराते हुए वे वृंदावन को पावन कर रहे हैं। भगवान श्री कृष्ण तथा बलराम जी समस्त गोप बालकों बालकों के नायक हैं। जब भी बच्चों का खेल होता था तो एक ओर श्री कृष्ण नायक होते थे और दूसरी ओर बलराम। इस प्रकार विभाग होता था और फिर जो भी कोई खेल हो वे सब मिलकर खेलते रहते थे। धेनुकासुर का उद्धार। एक समय की बात है, श्री कृष्ण के सखा सुदामा, सबल तथा सतोक कृष्ण आदि सब आकर कहते हैं कि भगवान यहाँ ताड़वन नाम की एक अच्छी जगह है, वहाँ बड़े अच्छे ताड़ के पेड़ हैं, वहाँ हमको जाने नहीं देता है, लेकिन हमें उन फलों को खाने की इच्छा हो रही है। आपको अच्छा लगे, आपका मन माने तो आप वहाँ चलिए, तब हम उन सब हम सब उन फलों को खा सकेंगे। तब वे सब मिलकर ताड़वन में जाते हैं। वहाँ बलराम जी उस धेनुकासुर का वध करते हैं। कालिय नाग का दमन। एवं स भगवान कृष्णो वृंदावन चर कश्चित् ययौ राममृते राजन कालिंदीं सखीभिवृतः। अन्वमंसत तद राजन गोविंदानुग्रहेक्षितं पीत्वा विषम परे तस्य पुनरुत्थानमात्मनः। फिर एक दिन बलराम जी को लिए बिना ही भगवान अपने सखा ग्वाल बालों के साथ यमुना जी के तट पर पहुँचे। जेठ आषाढ़ की गर्मी से त्रस्त होकर ग्वाल बाल गोवों तथा बछड़ों ने यमुना जी का जल पी लिया, जो जहरीला हो गया था। देखते देखते सबके सब मर गए, लेकिन भगवान ने अपनी कृपा दृष्टि से सारा विष उतार दिया और उन्हें फिर से जीवित कर दिया। यमुना जी का वैशाला जल क्यों हो गया था? इसीलिए कि उसमें कालिय नाग आकर रहने लगा था। वह जहाँ रहता था उस कालिय हृद कुंड का जल इतना विषैला हो गया था कि विष की गर्मी से खोलता रहता था। यह कालिय नाग इंद्रिय रूप है। जैसे उसके बहुत सारे फन होते हैं, वैसे ही हमारी इंद्रियों की भी असंख्य प्रवृत्तियाँ होती हैं, जो हमारे अंतःकरण को विषैला करती रहती हैं। भगवान ने जब देखा कि जल विषैला हो गया है, किसी के काम का नहीं रहा, तो उन्होंने निश्चय किया कि अब मुझे इसमें प्रविष्ट होकर इस नाग को बाहर निकाल डालना चाहिए। ऐसा निश्चय करके पास के एक ऊँचे कदम्ब के वृक्ष पर चढ़कर न्यपदत विशोदे श्री कृष्ण कालंदी के उस कालिय दह में कूद पड़े। सारे बाल गोपाल भी वहीं थे। उनके देखते देखते ये सहसा यमुना जी में कूद पड़े और वहां पहुंचकर जल को उछालने की क्रीड़ा करने लगे।
कालिय नाग ने आवाज़ सुनी तो वह चिढ़कर सामने आ गया, परंतु सामने खड़े अति सुंदर सुकुमार मनोहारी श्याम वर्ण के बालक को वह देखता ही रह गया। परंतु उन्हें निशंक देखकर उसका क्रोध और भी बढ़ गया। उसने भगवान को अपने पाश में बाँध लिया। उधर व्रज में कुछ अपशगुन होने लगे, उत्पात होने लगा तो सबको लगा कि यह क्या हो रहा है? कृष्ण कहाँ गया? कृष्ण कहाँ गया? कोई कहने लगा, उन्होंने यमुना जी के जल में छलांग लगा दी है। सुनते ही सबके सब बहुत घबरा गए। नंद बाबा, यशोदा जी, सारे गोप गोपियाँ सभी वहाँ आकर यमुना किनारे खड़े हो जाते हैं। यशोदा जी तो कूदने ही जा रही थी। नंद बाबा आदि भी उस कालिय दह में घुसने जा रहे थे। लेकिन बलराम जी अपने भाई के प्रभाव को जानते हैं। वे बोले, चिंता करने की ज़रूरत नहीं, इस पानी में चाहे जितना विष हो या कुछ और भी क्यों ना हो, श्री कृष्ण का वह कुछ बिगाड़ नहीं सकता। उसको कोई हाथ नहीं लगा सकता, उन्हें कोई स्पर्श नहीं कर सकता। जब भगवान ने देखा कि बलराम जी के अतिरिक्त सारे ब्रजवासी उनके लिए बहुत व्याकुल हो रहे हैं, तब उन्होंने अपने आप को फुला लिया। इससे कालिय नाग का शरीर टूटने लगा, वह उन्हें छोड़कर अलग हो गया और फिर कई प्रकार से भगवान को घायल करने का प्रयास करता रहा। थोड़ी देर उसे खेल करने देकर फिर श्री कृष्ण उछलकर उसके फनों पर खड़े हो जाते हैं और वहाँ सबके देखते देखते उसके फनों पर नृत्य करने लगते हैं। भगवान का नृत्य देखते ही बनता है। कोई उसकी कल्पना कर सके तो बहुत अच्छा है। यमुना जी हैं, उसमें बहुत फनों वाला कालिय नाग है और भगवान के बड़े ही सुकुमार, क्योंकि वे अभी भी छोटे से बालक हैं, कोमल कोमल पैर हैं। और देखो श्री कृष्ण तो बड़े कुशल नट हैं। वे अखिल कला गुरु नर्त नर नर्त। अखिल कला गुरु ननर्त, समस्त कलाओं के गुरु हैं। उनको खेलना आता है, नाचना आता है, गाना आता है, क्या नहीं आता। भाई, सारी कलाएँ तो उन्हीं से निकली हैं। वे ननर्त नृत्य करने लगे। सारे देव आदि भी वहाँ दर्शन करने आ गए। ऐसे अवसर पर वे कभी चूकने वाले नहीं हैं। चाहे तो हम भी अपने मानस पटल पर इस प्रकार भगवान का नृत्य देख सकते हैं। वह जिस फन को उठाने लगता है, नृत्य करते हुए भगवान अपने पैर से उसी को दबा देते हैं। उसके फन जब घायल हो गए और जब उसे खून की उल्टी होने लगी, तब वह मन ही मन भगवान की शरण में गया। उसकी दशा देखते हुए कालिय की सारी स्त्रियाँ भी भगवान की शरण में आकर उनकी स्तुति करने लग जाती हैं। न्याययो हि दंड कृत किल विषयस्मिन् स्तवावतारः खलनिग्रहाय रिपोसुतानामपि।
तुल्य दृष्टे धर्से दमम फलमेवानुशंसन। भगवान, आपका अवतार तो दुष्टों को दंड देने के लिए हुआ करता है, इसीलिए आपने इसको जो दंड दिया है वह उचित ही है। अनुग्रहो अयम भवत कृतो हीनो दंडो सताम ते खलु कलमशापह। सच बात तो यही है कि आपने इसको दंड नहीं दिया है, इसके ऊपर बड़ा अनुग्रह ही किया है। क्यों, वह कैसे? जिनके चरणों की रज का स्पर्श पाने के लिए बड़े बड़े देवता ऋषि मुनि तरसते रहते हैं, वे ही भगवान स्वयं कृपा करके इसके मस्तक पर नृत्य कर रहे हैं। देखो, राजा बलि के सिर पर तो केवल एक बार इन चरणों का स्पर्श हुआ था, यहाँ निरंतर नृत्य कर रहे हैं। कितनी देर से नृत्य कर रहे हैं, लगातार उनके चरणों का स्पर्श उनको प्राप्त हो रहा है। भला वह पापी कहाँ रहने वाला है, उसके सब पाप समाप्त हो जाएँगे। न नाकपृष्ठम न च सार्वभौमम न पारमेष्ठ्यम न रसाधिपत्यम न योग सिद्धिर पुनर्भवम वा वाछन्ति यत्पाद रज प्रपन्नः। जिनके चरण रज को एक बार पा लेने से ही लोग पृथ्वी का साम्राज्य, स्वर्ग, रसातल का राज्य, ब्रह्मादि का पद या मोक्ष आदि कुछ भी नहीं चाहते, उन भगवान के चरणों की रज ऐसे अनायास इस कालिय नाग को प्राप्त हो रही है। यह बड़ा भाग्यशाली है। भगवान, इसने अपराध किया है, लेकिन अब आप इसको माफ कर दीजिए। स्त्रीणाम न साधु शोच्यानाम पति प्राण प्रदीयताम। हम इसकी पत्नियाँ हैं, पति हमारे प्राण हैं, आप हमारे प्राणों का हरण न कीजिए। उनकी स्तुति व प्रार्थना सुनकर भगवान पिघल जाते हैं। बोले, ठीक है, मैं इसको नहीं मारूंगा। फिर उस कालिय नाग से कहते हैं, अब तू यहाँ से चला जा, अब यहाँ नहीं रहना। कालिय आकर कहता है, स्वभावो दुरस्त्यजो नाथ लोकानाम यद सदग्रह। भगवान, आप मुझे बुरा तो कहते हैं, लेकिन मैं क्या करूं? खल लोगों का स्वभाव जल्दी नहीं बदलता, मेरा स्वभाव ही ऐसा है। लेकिन देखो, बात यह है कि इस प्रकार से एक और तो क्षमा मांगना और दूसरी ओर यह कहना कि मेरा स्वभाव आपने ही बनाया है, यह क्या बात हुई? आखिर सबका स्वभाव भगवान ही बनाते हैं, वे ही सर्वशक्तिमान सर्वेश्वर हैं। अब यह कालिय नाग दूसरी भी बात बोलता है, कहता है, जो भी हो, आपने अब मुझे दंड दिया, मुझ पर कृपा की, पर अब बहुत हो गया। भगवान कहते हैं, नात्र स्थेयम त्वया सर्प समुद्रम याहि माचिरम। अच्छा चलो, अब यहाँ नहीं रहना, अब तुम समुद्र में चले जाओ। वह कहता है, भगवान गरुड़ जी भी वहाँ पर आ जाएँगे तो? भगवान कहते हैं, जब मैं कह रहा हूँ तो गरुड़ कौन होता है तुझे स्पर्श करने वाला? गरुड़ तो मेरा वाहन है, वह कुछ नहीं करेगा। अपने सभी संबंधियों को लेकर अब तुम समुद्र में चले जाओ। इस प्रकार भगवान ने कालिय नाग को जीत लिया।
एवं मुक्तो भगवता कृष्णेन अद्भुत कर्मणा तम पूजयामास मुदा नागपत्न्यश्च सादरम। परीक्षित पूछते हैं, कई कालिय नाग तो समुद्र में जो सर्पों का निवास स्थान रमणक द्वीप है, उसमें रहता है, वह यमुना जी में क्यों गया? तब श्री सुखदेव जी ने कालिय की पूर्व कथा बताई। कालिय नाग बड़ा शक्तिशाली था। वहाँ रमणक द्वीप में सभी सर्प परिवारों ने स्वीकार किया था कि गरुड़ देवता को हर महीने एक सर्प की बलि दिया करेंगे। जब कालिय नाग के परिवार की बारी आई तो उसने कहा, गरुड़ को देने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसने स्वयं तो दिया ही नहीं, बल्कि दूसरे जब बलि देते तो उस भक्ष्य को भी वह स्वयं ले लेता। तब गरुड़ को बहुत क्रोध आया और वे उसकी ओर झपटे। कालिय पहले तो लड़ता रहा, पर बाद में घायल हो गया तो वहाँ से चलकर यमुना जी में जा बैठा। उसे मालूम था कि गरुड़ इस यमुना नदी में नहीं आ सकते, क्योंकि उनको सौभरी ऋषि का शाप है कि वे वहाँ आएँगे तो उनका मरण होगा। तो गरुड़ यहाँ नहीं आ सकते हैं, इस बात को केवल कालिय जानता था, इसीलिए वह कालिंदी में आकर छिप गया। अपना सारा परिवार भी साथ में लेकर आ गया। विषालय तो वह था ही, उसने सारे जल को विषाक्त कर दिया था। कालिय को समुद्र में जाने की आज्ञा देकर अपने समस्त आभूषणों से विभूषित होकर भगवान उस कालिय वृत्त से बाहर आते हैं। यशोदा मैया, आनंद बाबा आदि सारे व्रजवासियों में आनंद का पारावार नहीं रहा। देखो, संभव है कि अभी इन सब घटनाओं का महत्व स्पष्ट नहीं हो रहा हो। रासलीला के प्रसंग में इन सब बातों का महत्व हमें स्पष्ट हो जाएगा। भगवान यहाँ एक एक को जीतते चले जा रहे हैं। देखो, भगवान केवल असुरों का ही दमन नहीं कर रहे हैं, केवल असुरों को ही नहीं मार रहे हैं, अपितु दूसरी ओर जितने भी देवता हैं उनको भी जीतते चले जा रहे हैं। आखिर ये नाग, गंधर्व, यक्ष, किन्नर, ब्रह्मा, ये सब तो असुर नहीं हैं। कालिय को जीत लिया, माने नागलोक को जीत लिया, और ब्रह्मा जी को जीत लिया तो देवताओं को भी जीत लिया। आगे इंद्र, वरुण आदि सबका वर्णन आता है। आगे हम इसका भावार्थ या लक्ष्यार्थ भी देखेंगे। इन सब का गंभीर भाव भी है, अन्यथा श्री सुखदेव जी इनका इतना वर्णन क्यों करते? एक अध्याय में क्रम से कहा जा सकता था कि भगवान ने निम्नलिखित पूतना, शकटासुर, तृणावर्त, वत्सासुर, बकासुर, अधासुर आदि असुरों को मारा। चार पंक्तियों में पूरी बात कह सकते थे। एक एक अध्याय में एक एक घटना कहने की बात ही न रहती। और फिर इस विस्तृत वर्णन का एक और कारण यह है कि हमारी वृत्तियों को एकाग्र करना है। आखिर इस जीवन का, भागवत कथा श्रवण का, कथन का प्रयोजन क्या है? यही ना कि हमारा मन, हमारी वृत्तियां कृष्णमयी बनती जाएं।
इसीलिए यहाँ एक एक लीला का वर्णन करते जा रहे हैं। पहले यह हुआ, फिर यह हुआ, उसके बाद फिर यह हुआ, और बाल्यावस्था में ही उन्होंने ऐसा किया, वैसा किया। यह सब बताकर उनका प्रभाव, उनका स्वभाव, उनका ईश्वरत्व, उनकी करुणा आदि सारे गुण प्रकट कर रहे हैं। यह दूसरा कारण है इन सभी लीलाओं के सुदीर्घ वर्णन का। तो यहाँ हम उनकी भक्ति, उनका प्रभाव देख रहे हैं। प्रायः मनुष्य को अपनी मन की आसुरी वृत्तियों से डर लगता रहता है। जब सुनते हैं कि भगवान ने केवल तीन चार साल की आयु में इन सबको खेल खेल में मार डाला था, उनके लिए तो यह बाएँ हाथ का खेल था। तब मन में विश्वास का उदय होने लगता है कि मेरे पाप, मेरे दुष्कृत्य चाहे जितने निंदनीय क्यों न हो, मेरे मन में चाहे जितनी आसुरी वृत्तियाँ क्यों न उठती हों, परंतु यदि मैं श्री कृष्ण को याद कर लूँ, उन्हें बुला लूँ, तो क्या नहीं हो सकता। उनके लिए क्या असंभव है। देखते ही देखते वे सबको खत्म कर देंगे। ऐसा विश्वास मन में जगाने के लिए ही ये सारी घटनाएँ, सारे प्रसंग बताए जाते हैं। उनका प्रयोजन यही है कि मन में ऐसा विश्वास जाग जाए कि हमारे पाप भले ही हमें बहुत भयंकर लग रहे हों, घोर जान पड़ रहे हों, लेकिन भगवान उन्हें चुटकियों में खत्म कर सकते हैं। इसीलिए बताते हैं कि भगवान ने दुष्ट दलन का कार्य तभी से शुरू कर दिया था जब वे छह दिन के थे। यही बताने के लिए कि उनके लिए यह कोई बड़ा भारी काम नहीं है, उनके लिए यह तो खेल है, अर्थात खेल खेल में वे सब कर देंगे, डरो मत। लोग कहते रहते हैं कि मेरा मन बड़ा ऐसा है वैसा है, काहे का मन, थोड़ा भगवान का नाम लेकर क्यों नहीं देखते। यही तथ्य दर्शाने के लिए इन लीलाओं का यहाँ इतना वर्णन किया गया है। निरंतर एक वृत्ति, कृष्णाकार वृत्ति बनी रहे इसलिए। एवं मुक्तो भगवता कृष्णेन अद्भुत कर्मणा तम पूजयामास मुदा नागपत्न्यश्च सादरम अनुग्रहाद भगवत क्रीण क्रीड़ा मानुष रूपिणः। भगवान के अनुग्रह से यमुना जी का पानी विष रहित ही नहीं, अमृत सदृश मधुर हो गया। यहाँ क्रीड़ा करने के लिए ही भगवान ने मनुष्य रूप धारण किया है। वे खेल रहे हैं, उनके लिए यह सब कोई बड़ी बात नहीं है। सबके ऊपर उनकी जो कृपा है, जो प्यार है, वह यहाँ प्रकट हो रहा है।